हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह कि आप सब अच्छे हैं और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। करनी भी चाहिए भाई, बहुत ज़रूरी है क्योंकि बात आपकी ट्वेल्थ क्लास की है, ठीक है। हमेशा की तरह बोलती हूँ, आज भी कहूँगी क्योंकि भाई हमको चिंता है आपकी, ठीक है। चलो फिर बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपके बायोलॉजी टीचर, और इस पढ़ाई के सफ़र को आप और हम मिलके आसान बनाते हैं और बात करते हैं भाई अपना नए चैप्टर के बारे में। कौन सा है हमारा नया चैप्टर? हाँ, कहोगे मैम चैप्टर का नाम तो दिख रहा है, तो भाई चैप्टर का नाम दिख रहा है लेकिन चैप्टर क्या है आपको भी तो पता होना चाहिए, है ना। तो भाई हमारे चैप्टर का नाम है विकास, जिसको हम बोलते हैं evolution, ठीक है। तो चलो जब विकास की बात हम कर रहे हैं तो विकास को हमने कहा कि जी विकास होता है evolution, ठीक है। विकास क्या है? विकास को हम कहते हैं evolution, राइट। लेकिन विकास को हम डिफाइन कैसे करेंगे कि अच्छा विकास हुआ है? कैसे कहोगे आप कि हाँ विकास हुआ है? हाँ, विकास वो है जो कई वर्षों पूर्व हमारे जो पूर्वज हुआ करते थे ना, तो आज जो वहां से लेके यहाँ जो हम हैं, इतने खूबसूरत से बच्चे जो सामने बैठे हैं, हम्म, ये विकास है, ये डेवलपमेंट हुआ है। वरना अगर विकास हुआ ही नहीं होता तो आज भी हम उन्हीं लोगों की तरह दिखाई देते और उन्हीं लोगों की तरह रह रहे होते, समझ रहे हो। तो विकास को हम जब डिफाइन करेंगे तो हम बोलेंगे कि भाई ये एक धीमी गति से, धीमी गति से होने वाली, होने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। बहुत स्लोली स्लोली ये प्रोसेस होती है, बहुत स्लोली स्लोली। ऐसा नहीं है कि कल भैया कोई हमारा पूर्वज था, ठीक है, जिसकी शक्ल थोड़ी अजीबो गरीब सी थी, है ना, और अगले दिन एक खूबसूरत सा पूर्वज पैदा हो गया, ऐसा थोड़ी था। स्लोली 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 चलते हुए आए, तभी तो इतने खूबसूरत से बच्चे हैं आज, हाँ ठीक है। चलो ठीक, तो हमने कहा कि भाई धीमी गति से होने वाला प्रोसेस है ये, है ना। और इसका पता, इसका बोल दो या जिसका बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसका पता कब चलता है हमको? इसका पता हमको एक लंबे समय, लंबे समय के बाद चलता है, ठीक है ना। बिल्कुल, इसका पता कब चल रहा है आपको? एक लंबे समय के बाद पता चल रहा है, हाँ विकास हुआ, ठीक है, मतलब कुछ ना कुछ बदलाव हुआ। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि कहीं दूर कहीं दूर जब दिन ढल जाए, ऐसा कुछ नहीं कहूँगी मैं, ठीक है। कहीं दूर कहीं दूर कि विकास हुआ, कैसे पता चला कि भैया हमने कहा कोई पादप है, ठीक है ना, कोई पादप है, ये इसकी एक नई प्रजाति क्या हो गई, पैदा हो गई, ठीक है। इसने क्या कर ली, अपनी संतति बना ली, खूब सारी खूब सारी खूब सारी संतति बना ली। अब जब इसने फैलना शुरू किया, संतति बनानी शुरू करी, तब किसी ने नोटिस किया कि यार ये एक अलग तरीके का पेड़ कहाँ से आ गया, ठीक है। तो पता चला ओहो इसकी तो इतने सारी प्रजातियां हैं भाई, इतनी सारी संतति पैदा कर ली इसने अपनी, है ना। तो वहां पता चला कि उन्होंने जब उसको देखा होगा, सर्च किया उसके बारे में, कि तब उन्होंने देखा कि ओहो ये तो इतने वर्ष पूर्व पहले आया था, यानी कि इसको विकास करने में इतना टाइम लग गया है ना। तो ये क्या है, ये विकास कहलाया, ठीक। चलो तो हम क्या बात करें इसके बाद, हम बात करते हैं कि जब विकास की बात कर ही रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर अपने पूर्वजों को हम कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। तो क्योंकि यही थे हमारे पूर्वज, यही थे जो अलग-अलग स्टेजेस से होके गुजरे हैं, ठीक है, अलग-अलग स्टेजेस से होके गुजरे हैं, जिससे हमको पता चला है कि हाँ हाँ विकास तो हुआ है, ठीक। देख लेते हैं कौन-कौन से। तो हमने कहा कि इन्होंने खाना बनाना सीखा। अगर ये खाना बनाना नहीं सीखते तो आज हम भी खाना नहीं बना पा रहे होते, कैसे खाते हम भी खाना, ठीक। फिर हमने कहा कि इन्होंने चलना भी सीखा था, ठीक है, वरना आज भी हम लोग ऐसे ही अपने चार पैरों पे चल रहे होते जैसे बंदर चलते हैं, ठीक, ओके। फिर हमने कहा इनका चेहरा बदला, अगर चेहरा नहीं बदला होता तो आज हमारा चेहरा भी वैसा ही होता। फिर अपने आप को शीशे में खड़े होके कैसे देखते हैं आप लोग, ये बताओ, क्या देखते हैं अपने आप को शीशे में खड़े होके? हाँ, हमारी जो मस्तिष्क की क्षमता थी वो बढ़ गई, ठीक है ना, वो बढ़ गई, हम लोग इंटेलिजेंट हो गए, ठीक। फिर हमने क्या बोला कि कि हमने खेती करना सीखा, वरना हम खाते क्या, है ना। फिर गुफाओं में रहना सीखा, कह सकते हैं हम। और भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो इस हमारे पूर्वजों ने जो ये जो स्टेजेस थे, ये तो कुछ हैं यहाँ पर, कुछ हैं। इन्होंने शिकार करना सीखा, ठीक है, इन्होंने कपड़े पहनने सीखे खाल से जो थे, ठीक है, और क्या बोलूँ, इन्होंने कलाकारियाँ सीखी, है ना, जहाँ रहते थे वहाँ पे ये पेंटिंग करने लग गए, ड्राइंग करने लग गए, औजार बनाने लग गए, है ना, तो जानवर पालने लग गए, मतलब बहुत सारी चीज़ें थी। ये तो कुछ हैं जो मैंने यहाँ लिख दी एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है ना। तो ये सब क्या था, हमारे पूर्वजों की वो स्टेजेस थी जो हम लोगों ने नहीं देखी है, सिर्फ हम पढ़ रहे हैं उनके बारे में एक्चुअली, हम्म, और हमको पता होना चाहिए। तो चलो फटाफट से इस चैप्टर का ओवरव्यू ले लेते हैं भाई कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम परिचय देखेंगे कि भाई चैप्टर में परिचय में क्या है, क्या इंटरेस्टिंग सी चीजें यहाँ पे इंक्लूड हो रही हैं। परिचय के बाद हम क्या जानेंगे भाई कि जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई, कुछ तो रहा होगा, जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई। तो जब जीवन की उत्पत्ति हो गई तो भाई जज साहब बोले हमें तो प्रमाण चाहिए, बिना प्रमाण के हम मानेंगे ही नहीं। तो हमने कहा ठीक है भाई, हम आपको विकास के प्रमाण भी दे देंगे। ठीक है, तो विकास के प्रमाण यहाँ पर आ गए। ठीक, जब विकास के प्रमाण आ गए तो भाई उन्होंने बोला कि कोई ना कोई सिद्धांत होगा जिसके बेसिस पे ये होंगे। तो हमने कहा ठीक है भाई, लो विकास के सिद्धांत भी दे देते हैं हम। ठीक है, विकास के सिद्धांत भी दिए हमने। ठीक है ना, किसने दिए? हम्म, विकास के सिद्धांत किसने दिए बोलो? तो विकास के सिद्धांत किसने दिए? एक तो हमारे डार्विनवाद जी, डार्विनवाद, डार्विन, डार्विनवाद आया हमारा जो डार्विन जी ने दिया था। दूसरा, दूसरा आया लेमार्क जी ने जो दिया था, जिसको हमने लेमार्कवाद बोला। ठीक है, और भी बहुत सारे थे, ये तो कुछ दो ही लिखे हैं हमने, और भी थे। फिर यहाँ पे एक हार्डी वेनबर्ग साहब आए, उन्होंने कहा कि भाई मैं कैसे पीछे रह सकता हूँ, हार्डी वेनबर्ग। ठीक है, तो इन्होंने भी क्या किया, अपना एक सिद्धांत दिया, ठीक है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, और उसके बाद में लास्टली हमारे पास क्या आ जाता है, लास्टली हमारे पास आ गया भैया मानव विकास, यानी कि होमोसेपियंस, कि हम कौन कौन सी स्टेजेस से होके गुजरे हैं। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो हमको इस चैप्टर में कवर करनी है। करेक्ट, समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर ये देखो कि भाई बिग बैंग परिकल्पना है, तो हमने कहा कि ये हमारे वैज्ञानिक थे दो, जिनके हिसाब से ब्रह्मांड की उत्पत्ति बिग बैंग परिकल्पना प्रस्तुति की। ठीक, ब्रह्मांड अत्यंत ही प्राचीन है, लगभग बीस हजार करोड़, यानी कि दो बिलियन वर्ष पुराना। सोच के देखो भाई, बहुत पुराना है, है ना। ब्रह्मांड में आकाश गंगाओं के विशाल समूह समूह, समूह है। ठीक है, बहुत सारी क्या है, आकाश गंगाएं हैं। आकाश गंगाओं में सितारे और गैसों के बादल होते हैं, धूल होते हैं। ठीक है, ब्रह्मांड के आकार को ध्यान में रखते हुए पृथ्वी के केवल एक बिंदु या कणिका मात्र, अगर मैं कहूँ ये इतना बड़ा ब्रह्मांड है तो यहाँ पर ये जो एक बिंदु है ना, ये क्या है, ये हमारी क्या है, पृथ्वी है। ठीक है, ये जो एक बिंदु है। ठीक, तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में हमें बिग बैंग नामक महाविस्फोट का सिद्धांत कुछ बताने का प्रयास करता है। एक अनूठी कल्पना से परे महाविस्फोट का भौतिक रूप है। यानी कि बिग बैंग परिकल्पना ये क्या है, ये बेसिकली क्या है, ये इमेजिनेशन है हमारी, परिकल्पना मतलब कल्पना से परे, समझ रहे हो कि जो हमने सोचा नहीं है ना उससे अलग हटके। तो यहाँ पर एक क्या की इमेजिनेशन की है, कल्पना की है कि हाँ ऐसा हो तब हुआ होगा, बिग बैंग परिकल्पना। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, हमने कहा कि भाई ब्रह्मांड है, हम्म हमने कहा ये हमारा क्या है, ब्रह्मांड है। अब ब्रह्मांड में क्या है, एक छोटी सी संरचना है। ब्रह्मांड में एक छोटी सी संरचना है। क्या है वो संरचना? हाँ, हमारी पृथ्वी। ठीक है, हमारी पृथ्वी। तो सवाल आता है भाई कि पृथ्वी कैसे बनी, कैसे बनी? ठीक है, पहली चीज तो ये, पृथ्वी कैसे बनी। ठीक, फिर अगर मैं कहूं कि भैया उससे पहले तो ब्रह्मांड है, तो यहाँ पे पहला सवाल तो यही आ जाएगा बेटा कि ब्रह्मांड कैसे बना। बहुत सारे सवाल है जो हमारे दिमाग में रहते हैं, ठीक है, बहुत सारे। कैसे बना, यहाँ भी एक क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, ठीक है, कि ब्रह्मांड कैसे बना। तो ये जो ब्रह्मांड बना है, ठीक है, ये जो ब्रह्मांड बना है, तो इसको पढ़ने के लिए, इसको समझने के लिए, तो कि कैसे बना, हम क्या करते हैं, हम पढ़ते हैं बिग बैंग परिकल्पना, जिसको हम क्या कहते हैं, बिग बैंग थ्योरी भी कहते हैं जिसको, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, बिग बैंग थ्योरी कहते हैं। परिकल्पना मतलब इमेजिनेशन करना, इसको हमने क्या बोला, इमेजिनेशन बोला। हम कुछ चीज इमेजिन कर रहे हैं, यहाँ पे इमेजिनेशन हुआ कि अच्छा ऐसे हुआ होगा। फिर अगर मैं इसकी उत्पत्ति की बात करती हूँ, है ना, कि मैं बोलूँ कि भैया इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, उत्पत्ति के लिए अगर हम सोचें तो भाई उत्पत्ति के लिए हम कह सकते हैं, हमने अभी बात करी कि भाई बीस हजार करोड़, ठीक है, वर्ष पूर्व, ठीक है, बीस हजार वर्ष, बीस हजार करोड़ वर्ष पूर्व, यानी कि हमने इसको क्या बोला, हमने बोला बीस बिलियन, है ना, ईयर्स एगो। जब वहां पे कोई कण मौजूद थे, ठीक है, और कण क्या थे, ठंडे हुए, ठीक है, और क्या बने, ठंडे हुए, तो उससे क्या बने, कण से आकाश गंगा का निर्माण हुआ, ठीक है। तो बेसिकली ये सारी चीजें हैं जो हमें यहाँ पर समझनी है, बहुत मजेदार है, समझोगे मजा आएगा। हमारी आकाश गंगा कुछ इस तरीके से दिखाई देती है, इसमें ही कहीं छोटी सी हमारी पृथ्वी है, ठीक है, एक कण के बराबर, सोच के देखो। आ जाओ हम बात करते हैं बिग बैंग परिकल्पना के बारे में। बिग बैंग परिकल्पना, ठीक है, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। यहाँ बताया गया है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई। इसमें बताया गया है कि जो ब्रह्मांड है, हम्म, कि जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है, देखो फ्लो चार्ट बना के इसलिए समझा रही हूँ कि एक एक चीज आपको ना लाइन बाय लाइन याद रहेगी कि अच्छा ऐसा कुछ हुआ था। ठीक है, तो यहाँ बताया कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, है ना। तो वहां पे हमने क्या बोला कि भाई जब यहाँ ब्रह्मांड की बात कर रहे हैं, यानी कि हम अंतरिक्ष की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो हमने क्या बोला कि यहाँ पर जो अंतरिक्ष था वहां क्या थे, ठोस कण थे। ठीक है, ये जो ठोस कण थे हमने क्या बोला, कॉस्मिक, कॉस्मिक कण। ठीक है, ठोस कण थे वहां पे, यानी कॉस्मिक कण थे। अब ये जो कॉस्मिक कण थे इनमें क्या हुआ, इनमें हो सकता है किसी वजह से विस्फोट हो गया हो, विस्फोट हुआ, कुछ भी हो सकता है, है ना। हमने कहा यहाँ पर विस्फोट हुआ और यहाँ पे हम इसका, अम, क्या सोच के चल रहे हैं कि यहाँ चलो मानो टेम्परेचर ज़्यादा था, हमने कहा यहाँ पर तापमान ज़्यादा था, इस वजह से तापमान ज़्यादा था इसलिए, ठीक है, हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर तापमान ज़्यादा था इसलिए यहाँ पर विस्फोट हुआ। ठीक है, हमने कह दिया। अब भाई जब यहाँ पे कण थे, विस्फोट हुआ तो जितने जो भी चीज़ थी वो क्या छोटे छोटे कण में क्या हो गई, टूट गई, है ना। यहाँ पर ठोस कण थे तो हमने क्या बोला, जो कण है इनमें महाविस्फोट हो गया। जो विस्फोट हुआ हमने इसको क्या बोला, ये आपका महाविस्फोट था। ठीक है, ये क्या था आपका, ये महाविस्फोट था। अब जब ये महाविस्फोट यहाँ पर हुआ है, ठीक, तो क्या हुआ है, बहुत सारे, बहुत सारे छोटे छोटे कणों का निर्माण। ठीक, इस महाविस्फोट से क्या हुआ, बहुत सारे छोटे छोटे कणों का निर्माण हो गया। ठीक है, तो इसको आप कैसे समझोगे, देखो इसको मैं अगले पेज पे समझाती हूँ, जिसके लिए हम क्या करते हैं, एक पेज जोड़ लेते हैं। तो मैंने कहा कि ठोस कण थे, ठीक है, और मैंने कहा कि वहां टेम्परेचर ज्यादा था। ठीक, तो यहाँ क्या है, ये रहा मान लो आपका ठोस कण है, ये क्या है, ये आपका ठोस कण है, और यहाँ पर जो टेम्परेचर है यानी कि जो तापमान है वो कैसा है, ज्यादा है। ठीक है, मैं ऐसा मान के चलती हूँ। अब यहाँ टेम्परेचर ज्यादा है तो मैंने क्या बोला कि यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर महाविस्फोट हुआ, महाविस्फोट हुआ। ठीक, अब जब यहाँ महाविस्फोट हुआ तो क्या हुआ, यहाँ ये जो ठोस कण था ये छोटे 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 टुकड़ों में क्या हो गया, टूट गया। ठीक है, ये क्या है, छोटे छोटे कण, ठीक है, छोटे छोटे कण में टूट गया। जो क्या हुआ, जो समय के साथ साथ टेम्परेचर जो यहाँ ज़्यादा था, जब ये छोटे छोटे कणों में टूट गया तो वो टेम्परेचर कम होता गया। ठीक है, कि मैंने कहा कि समय के साथ क्या हुआ, समय के साथ साथ, समय के साथ साथ जो यहाँ पे टेम्परेचर था, जो यहाँ पर टेम्परेचर था वो क्या है, कम हो गया। ठीक, यहाँ पर क्या है, टेम्परेचर कम हो गया। ठीक है, मैंने कहा कि टेम्परेचर कम हो गया तो इसका मतलब भाई क्या हुआ, ये कण क्या कहलाए, जब यहाँ टेम्परेचर डाउन हो गया तो ये कण क्या कहलाए, ये जो कण थे ये कण कहलाए हमारी आकाश गंगा। ठीक है, ये जो कण थे वो क्या कहलाए, हमारी आकाश गंगा कहलाए, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं मिल्की वे, मिल्की वे। ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, मिल्की वे, यानी कि हमारी आकाश गंगा जिसको हम कहते हैं। अब ये जो मिल्की वे है इसी में कहीं आता है हमारा क्या, सौर परिवार, है ना, सौर परिवार, यानी कि किसकी, सोलर सिस्टम की बात कर रहे हैं हमें। ठीक है, सोलर सिस्टम की बात कर रहे हैं हम। ठीक है ना, हमारा सोलर सिस्टम आ गया यहाँ पे। ठीक, अब ये जो सोलर सिस्टम है इसमें आती है हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी इसी में आती है। ठीक है ना, करेक्ट। इतनी चीज सबको समझ में आ गई, क्लियर हो गया कि भाई यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर हम ये भी बोलते हैं कि H2 और HE भी रिलीज हुई। ठीक है, यहाँ पर, यहाँ क्या हुआ, जब ये ठोस कण टूटे ना, यहाँ पर ये सब हुआ, तो यहाँ पर क्या हुआ, H2 भी रिलीज हुआ और HE, ठीक है, ये भी क्या हुई, रिलीज हुई, दोनों की दोनों गैस। ठीक है, दोनों की दोनों गैस रिलीज हुई। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई ये बता दो तो हम आगे बढ़ जाते हैं। हम्म, ठीक है ना, सबको क्लियर है? थम्स अप दिखा दो, हम आगे बढ़ जाते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शानदार। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये है हमारी प्यारी सी सुंदर सी पृथ्वी जहां पर हम रहते हैं, है ना, कितनी खूबसूरत, बचपन से देखते आ रहे हो ज्योग्राफी में भी, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सवाल आता है भाई पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है, यानी कि इसका निर्माण कैसे हुआ। बहुत ही ज्यादा मुश्किल सवाल है, तो मुश्किल सवाल है तभी तो मजा आता है, है ना। 4.5 बिलियन years ago, ठीक है। कब निर्माण हुआ इसका? 4.5 बिलियन साल पहले की बात है जब हमारी पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी, ठीक है। तो वहाँ क्या हुआ था, ऐसा माना जाता है कि उस टाइम पे जो टेम्परेचर था, ठीक है, या हम कहें तापमान था, वो कैसा था? टेम्परेचर हाई था, ज़्यादा था, ठीक है। तो लगभग कितना माना हमने, हमने माना लगभग 800 डिग्री, ठीक है। लगभग हम ये मान के चल रहे हैं कि 800 डिग्री सेल्सियस था उस टाइम का टेम्परेचर, ठीक है। फिर क्या हुआ, हमने ये भी बोला कि यहाँ पर H2 और HE के साथ साथ और भी दूसरी गैसेस यहाँ पर रिलीज हुई, है ना। हमने कहा कि हाइड्रोजन और हीलियम जो गैस थी, इनके साथ साथ दूसरी गैस भी क्या हुई, दूसरी गैस भी रिलीज हुई, बनी उस टाइम पे, ठीक है। लेकिन बात यह है कि उस टाइम पे क्या था, वायुमंडल नहीं था, लेकिन वहां, लेकिन वहां वायुमंडल नहीं था। गैस तो रिलीज हो गई लेकिन वायुमंडल नहीं था, ठीक है। अब अगर मैं गैसेस का एग्जाम्पल लूंगी तो गैसेस में तो वहां पे क्या-क्या चीजें यहाँ पर आ सकती हैं, हाँ, कि एग्जाम्पल के लिए हमने बोला वहां पे क्या-क्या चीजें आ गई हैं। वहां पे मीथेन आई, है ना, मीथेन आई, मीथेन के साथ साथ अमोनिया भी आया। अमोनिया ने बोला मैं पीछे कैसे रह सकता हूँ। जलवाष्प बोला भैया जब तुम दोनों आओगे तो मैं भी तो आऊंगा, ठीक है। और ये जो जलवाष्प था ना भाई, इसी की वजह से जो टेम्परेचर 800 डिग्री सेल्सियस था, इसी जलवाष्प की वजह से टेम्परेचर क्या हुआ, नीचे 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 डाउन आता गया। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो क्या होता है, जब बारिश पड़ जाती है तो टेम्परेचर कम होने लग जाता है ना, तो बस वही काम जलवाष्प ने कर दिया वहां पर, ठीक है, कि टेम्परेचर कम होता गया। तो हमने बोला कि भैया वहां पे क्या, हाँ, वहां पर जो पृथ्वी थी, है ना, तो पृथ्वी का निर्माण इन गैसों के कारण हुआ। हमने कहा कि ये जो गैस यहाँ रिलीज हुई है इसी के कारण क्या हुआ, पृथ्वी का निर्माण हो गया, ऐसा सोचा जाता है, ठीक है। क्योंकि हमने कहा कि यहाँ पर क्या था, यहाँ जलवाष्प था, ठीक है, ये जलवाष्प था। तो जलवाष्प क्या होता है, जलवाष्प हमारा क्या होता है, H2O, ठीक है ना, H2O होता है। और हम जानते हैं कि जो हमारा सौर मंडल है, ठीक, जो हमारा सौर मंडल है उसमें हमारे सूरज देवता मौजूद है, है ना, खुशी खुशी, ठीक है। सौर मंडल में हमारे सूर्य हैं, ये क्या करते हैं, ये भैया बहुत ही गर्मी फैलाते हैं, बहुत गर्मी फैलाते हैं ये, ठीक है। तो सब सौर मंडल में हमारे सूरज देवता मौजूद हैं, इन्होंने गर्मी फैलाई है ना, और इनके साथ साथ बोला इन्होंने, लो मैं तुमको यूवी रेज भी फेंक के मार रहा हूँ, लो संभालो इसको। तो इनके साथ साथ यूवी रेज भी आ गई, ठीक है ना, इसके साथ साथ क्या है, यूवी रेज भी आ गई। तो ये जो यूवी किरणें हैं इन्होंने क्या काम किया, यहाँ पर जो ये H2O मौजूद था इसको क्या किया, ये जो H2O था इसको इन्होंने तोड़ दिया, ठीक है, और जब तोड़ दिया तो यहाँ क्या बन गया, यहाँ बन गया हमारे पास क्या, H2 plus O2। ठीक है, जब ये टूटा तो हमारे को क्या मिला, H2 और O2 मिल गया। अब यहाँ पर ये जो O2 है, ठीक है, इस O2 की अगर मैं बात करती हूँ कि ये जो O2 है, अरे ग्रीन कलर नहीं आया यार, हमें लगा ग्रीन कलर आ गया। मैंने कहा कि ये जो O2 है हमारे पास, ये पहले से उपस्थित गैस के साथ क्रिया करे, कि यहाँ पर जो पहले से मौजूद थी गैस, पहले गैस थी है ना, उसके साथ अगर कोई क्रिया कर ले, उसके साथ अगर ये क्रिया करे तो क्या होगा? तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास कौन सी गैस वहां पे मौजूद थी, बताओ। हाँ, कौन सी गैस मौजूद थी पहले हमारे पास? हमने कहा कि मीथेन थी ना, जो कि क्या है, सी एच फोर है, है ना। तो हमने कहा C H four plus O two. अब जब ये रिएक्ट, रिएक्शन करेगा तो क्या मिला हमको? हमको कार्बन डाइऑक्साइड मिल गई प्लस एच टू ओ बन गया, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या बना यहाँ पर? इसके साथ साथ भैया ओजोन भी मिल गया, ठीक है। क्या मिल गया हमको इसके साथ साथ? ओजोन मिल गया, ठीक है। तो कैसे मिल गया कि हमने क्या करा, ओजोन कैसे मिलेगा हमको? हम कि यहाँ पर O2 plus CO2 के साथ जब रिएक्शन करेगा तो क्या मिला हमको यहाँ पर? O3 की परत मिली, ठीक। क्या मिल गई यहाँ पर? O3 की परत मिल गई। अब ये क्या है हमारा? ओजोन, ठीक है। O3 क्या है हमारा? ओजोन है, ठीक, ओके। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई? ये जो ओजोन की परत यहाँ पे बनी है ना, इस ओजोन की परत की वजह से ही क्या हुआ है, जो पृथ्वी का टेम्परेचर था धीरे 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 कंट्रोल होता गया, क्योंकि हम सब जानते हैं कि एक्चुअली में ओजोन का काम क्या है। तो ये सारा खेल किसका है? ओजोन का रचाया हुआ है कि भैया यूवी रेस से सुरक्षा भी इसने कर दी, ठीक है, टेम्परेचर भी डाउन इसने कर दिया, और जो क्या है, जो कॉस्मिक कण थे, ठीक है, तो वो भी इसकी वजह से क्या हो गए, कॉस्मिकरण हुआ ना, है ना, इसी की वजह से, ठीक। इतनी बात सबको समझ में आई। फिर चलो मैंने बोला कि यहाँ पर एच टू ओ बना, ठीक है। अब जब यहाँ पर एच टू ओ बना तो क्या हुआ कि मैंने बोला कि पृथ्वी की सतह थी, मैंने कहा ये क्या है, पृथ्वी की सतह है, ठीक है। इसमें क्या है, इस तरीके से गड्ढे हैं, ठीक है ना, इस तरीके से गड्ढे हैं। अब जब जो वाष्प थे वो ठंडे होते गए तो गिरेंगे, तो गिरे तो ये जो गड्ढे थे ना, इन गड्ढों में आके वो जो वाष्प थे यहाँ पर भर गए, ठीक है, गड्ढों में भर गए।
ये लो जी, अब जब ये गड्ढों में भर गए, यहाँ पर, यहाँ पे जल भरने लग गया धीरे धीरे, ये जो गड्ढे थे, है ना, ये जो गड्ढे थे इनमें क्या हुआ, जल भरने लगा। ठीक है, इन गड्ढों में क्या हुआ, जल भरने लगा, जिसकी वजह से क्या हुआ, हाँ, जब यहाँ पे जल भरने लगा तो भैया जिसकी वजह से क्या हुआ, जलाशय का निर्माण हुआ। ठीक, जिसकी वजह से क्या हुआ, जलाशय का निर्माण हुआ। अब हमने कहा कि भैया यहाँ तो जल बन गया है ना, हमने कहा कि यहाँ तो जल बन गया। अब जब जल बन गया है तो जल के अंदर हमको पता है क्या है, हम्म, यहाँ जल बन गया, ठीक। अब जल के अंदर क्या है, अकार्बनिक, अकार्बनिक पदार्थ होते हैं जल के अंदर, ठीक है, जो संयोजित होकर क्या करते हैं, हाँ, जो संयोजित होकर कार्बनिक पदार्थों का निर्माण करते हैं, ठीक है, निर्माण करते हैं। और फिर आगे चल के क्या हुआ, इसी की वजह से जीवन की उत्पत्ति हुई, इसी की वजह से जीवन की उत्पत्ति हुई। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई ये भी बता दो मुझे आप, किस किस को क्लियर हो गई है ये सारी चीजें? हाँ, बहुत आसान था, कोई बोल नहीं सकता कि मैडम जी समझ में नहीं आया है, बहुत ज्यादा टफ है, है ना? आ गई ना समझ में? बोल दो यार, समझ में आ गया। हाँ चलो बहुत बढ़िया, हाँ आगे बढ़ जाते हैं। ओके चलो ये तो हमने पढ़ लिया है। ये देखो कि भैया इसके फलस्वरूप ब्रह्मांड का विस्तार हुआ और तापमान में कमी आई, ये हमने लाइन पढ़ी अभी, है ना। कुछ समय बाद हमने बोला हाइड्रोजन और हीलियम गैस बन गई, ये भी हमने देख लिया अभी, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण के कारण संघनित हुई और वर्तमान ब्रह्मांड की आकाश गंगाओं का क्या हुआ, हाँ गठन हुआ, ठीक है। मिल्की वे नामक आकाश गंगा के सौर मंडल में क्या हुआ, पृथ्वी की रचना 4 बिलियन वर्ष पूर्व माना जाता है, ठीक। प्रारंभिक अवस्था में पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं था, ये भी मैंने आपको भी बताया है। जलवाष्प था वहां पे, ठीक है ना, मीथेन था, कार्बन डाइऑक्साइड थी, अमोनिया था, ये धरातल को ढकने वाले क्या हुए, पदार्थ निर्मुक्त हुए, ठीक है।
सूर्य से आने वाली जो पैराबैंगनी किरणें होती हैं, पानी में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में क्या हुआ, विखंडित कर दिया उसने और हल्की हाइड्रोजन वहां पे रिलीज हो गई। ये भी मैंने अभी आपको बताया। वहां पे ऑक्सीजन ने अमोनिया और मीथेन के साथ मिलकर पानी जो है, जो कार्बन डाइऑक्साइड तथा अन्य गैसों आदि की रचना कर दी। पृथ्वी के चरण या ओजोन परत का गठन किया गया। उसके बाद जब ये ठंडा हुआ तो जलवाष्प जो है बरसात के रूप में नीचे जमीन पर आए और जो गहरे स्थान थे वहां पे वो क्या हुए, भर गए और वहां पर क्या जलाशय या महासागरों की वहां पे रचना हो गई। ये भी मैंने अभी आपको समझाया है। तो पृथ्वी की उत्पत्ति के लगभग 50 करोड़ वर्ष के आ, क्या बोलते हैं होने के बाद 400 करोड़ वर्ष पहले जीवन प्रकट हुआ वहां पे, ठीक है, ऐसा माना जाता है। ठीक, चलो फिर इसके बाद हम क्या बात करेंगे? हाँ, क्या बात करेंगे इसके बाद बताओ, बोलो भाई, इसके बाद क्या बात करोगे आप? हम्म, क्या बताओगे इसके बाद हमें क्या पढ़ना है अब? भाई अब हम पढ़ेंगे प्राचीन सिद्धांत, ठीक है, ये आ गया आपका प्राचीन सिद्धांत। तो भाई प्राचीन सिद्धांत यानी कि ऐसे जो प्राचीन के लोग थे उनकी क्या फिलॉसफी चलती थी, यहाँ पर उसके बारे में बात हो रही है। तो प्राचीन सिद्धांत में हम कहते हैं कि जो प्राचीन लोग हैं, जो प्राचीन लोग हैं, ठीक है, उनकी जो सोच है वो क्या है, उन्होंने क्या सोचा कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे होगी। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक हमारे पास पैनस्पर्मिया आया, ठीक है, तो यहाँ पर नंबर वन पे हमारे पास क्या आ गया, पैन स्पर्मिया, ठीक है ना, और नंबर टू पे हमारे पास क्या आ गया, स्वतः जननवाद। ये दो चीजें वहां पर हमको देखने को मिली, ठीक है। तो ये अच्छा, ये तो स्पोर सिद्धांत है, ये बाद में आएगा, ठीक। तो पैनस्पर्मिया आया, तो यहाँ पर जो पैनस्पर्मिया था, यहाँ पर बोला गया कि हो सकता है कि भाई, हो सकता है कि दूसरे ग्रह से, दूसरे ग्रह से जो कण थे वो कहाँ आए, हाँ हमारी पृथ्वी पे आए, ठीक है। और क्या हुआ फिर, वो जीवन में बदल गए, जीवन में बदल गए। पहली चीज तो ये हमें देखने को मिली यहाँ पर, ठीक है, पैनस्पर्मिया नाम के एक प्राचीन सिद्धांत से कि भाई दूसरे ग्रह से कोई कण पृथ्वी पे आए और क्या हुआ, उससे जीवन की उत्पत्ति हो गई, ऐसा हुआ। फिर स्वतः जननवाद आया एक और सिद्धांत हमारे पास, जहां पे बोला गया कि भाई साहब जो जीवन की उत्पत्ति हुई है, कि जो जीवन है क्या हो गया, जो जीवन की उत्पत्ति हुई है वो अपने आप ही हो गई। वो कैसे हुई, खुद ही हो गई, ठीक है, स्पॉन्टेनियस क्या बोलेंगे उसको, स्पॉन्टेनियस जनरेशन, ठीक है, कि खुद ही हो गई अपने आप। देखो स्वतः जननवाद, यानी कि भैया खुद ही जनन हो गया उनका, किसी की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो यहाँ पर ये दो चीजें हमको देखने को मिली प्राचीन सिद्धांत के अंदर, ठीक। चलो जी, ये स्पोर सिद्धांत आया। स्पोर सिद्धांत ने क्या बोला कि पूर्व ग्रीक विचारों का मानना है कि जीवन की स्पोर नामक इकाई विभिन्न या अन्य ग्रहों के स्थानांतरित हुई और जिसमें पृथ्वी उनमें से एक थी। कुछ खास वैज्ञानिक जो पैनस्पर्मिया को अभी भी अपना मन पसंदीदा सिद्धांत मानते हैं, उनके हिसाब से यही है जो सब कुछ है, ठीक है, इनके हिसाब से। हम्म, चलो अब स्वतः जनन सिद्धांत क्या बोलता है? इसने बोला कि भाई स्वतः, स्वतः जनन नामक सिद्धांत है ये, ठीक है। लुइस पॉस्चर ने सावधान पूर्व प्रयोग करते हुए प्रदर्शित किया कि भाई जो जीवन से पहले विद्यमान जीवन से ही जीवन आता है, यानी कि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो कोशिका है तो उस कोशिका से ही कोशिका आती है, ठीक है। कि मैंने कहा ये कोशिका है तो जब कोशिका डिवाइड हुई तभी तो ये दो कोशिकाओं में बनी है ना, यानी कि जो पहले से मौजूद कोशिका है उसी से नई कोशिका बनी। तो यहाँ उन्होंने बोला कि जो पहले से मौजूद जीवन था उसी से नया जीवन की उत्पत्ति हुई। उसने प्रदर्शित किया कि पहले से ही जीवन, क्या बोल, जीवाणु रहित किए गए फ्लास्क में मृत ईस्ट, मृत ईस्ट से जीव नहीं पैदा होते, जबकि दूसरे खुले फ्लास्क में मृत ईस्ट को रखने से कुछ समय बाद नए जीव आ जाते हैं, ठीक है। उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसके बारे में अभी हम बात करेंगे, ठीक है। तो ऐसा उन्होंने बोला था। हम्म, फिर हमारे ओपरेन आ जाते हैं। हम्म, फिर हमारे पास आते हैं, हाँ, ओपरेन हॉल्डन सिद्धांत। तो यहाँ पर रूस के वैज्ञानिक जो थे, ठीक है, ए आई ओपरन और वी इंग्लैंड, ओपरन वी इंग्लैंड वैज्ञानिक जे बी एस होल्डन ने प्रतिपादित किया था इसको, ठीक है। तो इनके अनुसार क्या हुआ था कि जीवन का प्रारंभ कुछ रसायनों के संयोजन से शुरू हुआ, जैसे प्रोटीन और आरएनए, ठीक है। और हम सब जानते हैं कि भैया प्रोटीन और आरएनए क्या है। आरएनए को हम बोल सकते हैं कि आनुवंशिक पदार्थ है, ठीक है। और हम ये भी जानते हैं कि प्रोटीन भी हमारे शरीर में होता है, जानते हैं। तो यानी कि जिंदगी की बात हो रही है भाई, जीवन की बात हो रही है। तो इनके अनुसार जीवन का प्रारंभ महासागर में हुआ, ठीक है। उस समय, उस समय का ताप अधिक था, ठीक। वायुमंडल में क्या थी हमारे पास, सी एच फोर और एन एच थ्री जैसी गैस थी, ठीक है। और ज्वालामुखी भी थे भाई, ज्वालामुखी भी थे, जिसकी वजह से टेम्परेचर क्या था, ज्यादा था। इसके कारण अकार्बनिक रसायनों के संयोजन से कार्बनिक यौगिक का निर्माण हुआ, जो मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया था, अगर आपको याद हो तो, है ना। और फिर उस समय पर्यावरण में ऑक्सीजन नहीं के बराबर थी, तो संभवतः जीव भी अवायवीय नहीं थे, अवायवीय थे सॉरी वहां पे, ठीक है। वायवीय और अवायवीय दो तरीके के जीव, जीव होते हैं ना। तो उस टाइम पे जब हमने बोला वायुमंडल नहीं था तो जीव कैसे होंगे, अवायवीय जीव होंगे, ठीक है।
देखो तो ये है हमारे ओपरेन और हेल्डेन, ठीक है। तो ओपरेन और हेल्डेन हाइपोथेसिस, जिसको हमने क्या बोला, सिद्धांत बोला। तो यहाँ पर भाई हम कहते हैं जो ओपरेन थे, है ना, जो ओपरेन थे, ओपरेन ये कौन थे, ये रूस के थे, ये रूस से थे, ठीक है। और जो हेल्डेन थे ये कहाँ से थे, इंग्लैंड से थे, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने एक बुक दी थी, ठीक है। तो बुक का नाम क्या था यहाँ पर, जो बुक इन्होंने दी थी, बताया था, बुक का नाम था ओरिजिन ऑफ लाइफ, जिसमें इन्होंने अपनी हाइपोथेसिस लिखी थी, ठीक। तो इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है, क्लियर हो गई है? जल्दी से फटाफट से थम्स अप करके दिखा दो, बता दो फटाफट से, मजा आ जाएगा। चलो फिर इतनी बात क्लियर सबको ना, आगे बढ़ जाते हैं, है ना। चलो इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद यहाँ पर एक और महान वैज्ञानिक जी आए, ठीक है। महान वैज्ञानिक आए, कौन से, अमेरिकी, अमेरिकी वैज्ञानिक, ठीक है। ये जो अमेरिकी वैज्ञानिक थे, क्या नाम था इनका, इनका नाम था एस सी मिलर, ठीक है। क्या नाम था, एस सी मिलर। ये रहे हमारे मिलर साहब, ठीक है, अमेरिकी वैज्ञानिक एस सी मिलर साहब ये रहे। अब यहाँ पे क्या हुआ भाई, 1953 में इन्होंने एक प्रयोग किया था। हम्म, इन्होंने क्या किया, 1953 में एक प्रयोग किया, और ये प्रयोग किस नाम से फेमस हुआ, मिलर का प्रयोग, मिलर का प्रयोग, इस नाम से क्या हो गया, ये फेमस हो गया। अब इन्होंने यहाँ पर क्या किया था, हम्म, इन्होंने क्या किया यहाँ पर, इन्होंने क्या किया, अपने लैब में ऐसा वातावरण बनाया, वातावरण बनाया जैसा कब था, 4.5 बिलियन ईयर्स पहले अर्थ के ऊपर, हमारी पृथ्वी के ऊपर। क्योंकि इन्होंने सोचा कि भाई पृथ्वी बनी कैसे, उत्पत्ति कैसे हुई, क्यों ना पता लगाया जाए, है ना। तो इसी वजह से इन्होंने क्या किया कि अपने लैब के अंदर ये सब चीजें करने की ठानी। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक फ्लास्क लिया, हम्म, ये सब चीजें उन्होंने कैसे करी, फ्लास्क लिया उन्होंने, ठीक है। फ्लास्क में भाई इन्होंने क्या किया, 800 डिग्री सेल्सियस रखा, यहाँ पे और क्या ऐड किया, यहाँ पर सी एच फोर ऐड कर दिया, प्लस यहाँ पर और क्या ऐड किया इन्होंने, हम्म, सी एच फोर के साथ साथ क्या ऐड किया इन्होंने यहाँ पर, बताओ, बताइए भाई, सी एच फोर फिर एन एच फोर, ठीक है, और क्या क्या ऐड किया इसके बाद, प्लस, अम, हाइड्रोजन भी ऐड किया इन्होंने, ठीक है, प्लस एच, अ, और क्या किया, एच टू ओ भी ऐड कर दिया, ठीक है, और क्या किया यहाँ पे, प्लस लाइटनिंग भी थी, ठीक है, लाइटनिंग और प्लस इलेक्ट्रोड भी थे वहां पर, ठीक है। तो ये सारी चीजें उन्होंने यूज की और वहां जब इसका रिजल्ट इनको मिला तो इन्होंने देखा वहां अमाइनो एसिड था। अब बड़े सोच में पड़ गए कि अमाइनो एसिड का मतलब कि भाई यानी कि वहां पर कोई जिंदा शरीर हो सकता है, क्योंकि अमाइनो एसिड कहाँ मिलता है, किसी जीवित के शरीर में मिलता है ना। हम्म, तो चलो देखते हैं कि इन्होंने कैसे बनाया भाई। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक फ्लास्क बनाया, ये रहा फ्लास्क, ठीक है, इस तरीके से ऐसे करके ऐसे करके ऐसे, फिर एक मिक्की माउस जैसी संरचना आ गई। अरे बाप रे, ये तो कतई मिक्की माउस जैसी संरचना नहीं थी। ये रहा फ्लास्क, ठीक है, ये क्या है, वैक्यूम आ जाएगा यहाँ पर आपका, ठीक है, ये क्या है, वैक्यूम पंप, ठीक है, ये क्या आ गया आपका, वैक्यूम पंप, ठीक है, वैक्यूम पंप आ गया यहाँ पर। यहाँ क्या था, यहाँ पे 800 डिग्री सेल्सियस पे क्या किया था, उबलता हुआ जल था, ठीक है, उबलता हुआ जल था यहाँ पर, ठीक। अब यहाँ पर क्या था, जैसे ही यहाँ पहुंचे ना तो यहाँ पर एक आ, मिक्की माउस जैसी संरचना जैसा फ्लास्क था, ऐसे करके, ठीक है, ऐसा फ्लास्क था। और उसके बाद ये फ्लास्क यहाँ से ऐसा एक इसकी ठोडी सी निकल आई। फिर इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर फिर से ऐसा आया जहाँ से जल अंदर आता है और जल बाहर जाता है, है ना, यहाँ जल संघनित हो जाता है। उसके बाद भाई ऐसे करके ऐसे करके फिर से यहाँ पर एक पाश आ गया, है ना, और ऐसे करके ऐसे करके एक स्ट्रक्चर बना यहाँ पर, जहाँ पर पानी संगठित संघनित हुआ होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे हमने क्या बोला, दो इलेक्ट्रोड थे, ठीक है, इन इलेक्ट्रोड से क्या हुआ, स्पार्क निकला, है ना, स्पार्क निकला। कौन कौन सी गैसेस यहाँ यूज हुई, यहाँ यूज हुई आपकी कौन सी भाई, C H four, N H four, H two, H two O, ये सारी चीजें यहाँ पर यूज हुई, है ना। चलो नाम लिख लेते हैं। ये क्या है आपका, ये है आपका पाश में द्रव, ठीक है, पाश में द्रव जिसका टेस्ट किया था इन्होंने बाद में, ठीक है। यहाँ क्या है, यहाँ पर आपका क्या है, संघनित जल, है ना। यहाँ क्या है, यहाँ से जल अंदर आया, ठीक। यहाँ क्या हुआ, जल बाहर गया, ठीक। ये क्या है आपका, यहाँ से स्पार्क डिस्चार्ज हुआ, है ना, डिस्चार्ज हुआ। फिर ये क्या है, इलेक्ट्रोड, ठीक है, ये क्या है, इलेक्ट्रोड। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने कहा यहाँ पर क्या था, जल था, ये रहा आपका जल, ठीक है। 800 डिग्री पे इसको उबाला, ऑब्वियस सी बात है ऊपर जाएगा, ठीक है, इवापोरेट होगा होगा होगा। फिर यहाँ पे क्या होगा, हम्म, जल जो है वेपर में बदल गया। तो यहाँ पर क्या है, हमने बोला कि फ्लास्क में ये 800 डिग्री सेल्सियस पे इसको उबाला गया, वाष्प बना, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो दूसरा फ्लास्क है, है ना, तो ये यहाँ पहुंचते पहुंचते इस दूसरे फ्लास्क में पहुंचा। यहाँ पर क्या था, सी एच फोर था, फिर एन एच फोर था, एच टू ओ था, एच टू गैस थी यहाँ पर, प्लस यहाँ पर ये स्पार्क डिस्चार्ज था। और इलेक्ट्रोड की हेल्प से यहाँ का एनवायरनमेंट क्या हुआ, बिल्कुल वैसा हो गया जैसे 4.5 बिलियन ईयर पहले था, इस इलेक्ट्रोड की मदद से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि भैया जल अंदर आया है तो क्या है, जल यहाँ पर संघनित है, ठीक है, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है, जल संघनित हुआ तो जल अंदर आ गया यहाँ से, ठीक है, संघनित हुआ तो उसके बाद भाई आके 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 यहाँ पे आके इकट्ठा हो गया, ठीक है, पांच द्रव में। फिर यहाँ पे करीब 18 दिन तक ऐसे ही पड़ा रहा, 18 दिन तक इस ऐसे ही पड़ा रहा। 18 दिन बाद जब इसका टेस्ट किया, 18 दिन बाद जब इसका टेस्ट किया तो टेस्ट में हमको अमीनो एसिड मिले, अमीनो एसिड, और क्या मिला हमको यहाँ पे, न्यूक्लियोटाइड्स मिले, न्यूक्लियोटाइड्स। ये दो चीजें यहाँ पर हमको मिल गई। तो भाई ये दोनों चीजें देख के जो है ना हमारे वैज्ञानिक जी बड़े कंफ्यूज ही आ गए। उन्होंने बोला कि यार अमीनो एसिड और न्यूक्लियोटाइड ये क्या बात हुई। तो भाई सोचने वाली चीजें हैं कि अमीनो एसिड कौन सी फॉर्म में होते हैं, प्रोटीन फॉर्म में होते हैं हमारे शरीर में, हम्म, और जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं वो कहाँ होते हैं, डीएनए में और आरएनए में होते हैं, होते हैं ना। तो तब यहाँ से अंदाजा लगा कि हाँ हाँ भाई पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी, इसका मतलब, ठीक है। चलो बढ़ जाते हैं आगे। ये देखो ये कुछ इस तरीके से आपकी, अच्छा आपकी किताब में ऐसे दिया हुआ है ये, है ना, देखो इसको। अब यहाँ पर एक और चीज कि मैंने बोला कि सबसे पहली कोशिका, सबसे पहली कोशिका, ठीक है, कहाँ मिली थी, जल में मिली थी, ठीक है, किसमें मिल गई थी, जल में मिल गई थी, क्योंकि जल में क्या थे, अकार्बनिक, अकार्बनिक पदार्थ थे, ठीक है। ये जो अकार्बनिक पदार्थ थे ये संयोजित हुए, ठीक है, संयोजित हुए, संयोजित होकर इन्होंने क्या किया, कार्बनिक पदार्थ बनाया, ठीक है, कार्बनिक पदार्थ बने। अब ये जो कार्बनिक पदार्थ थे ये कौन सी फॉर्म में थे, ये थे आपके कैप्सूल फॉर्म में, ठीक है, ये थे कैप्सूल जैसी संरचना थी, कैप्सूल जैसी संरचना थी, ठीक है। और ये जो कैप्सूल थे ये अपना पोषण कहाँ से ले रहे थे? हाँ, ये पोषण कहाँ से ले रहे थे? अपना जल से ले रहे थे, ठीक है। ये जो कैप्सूल थे ये पोषण कहाँ से ले रहे थे? जल से ले रहे थे, है ना। और भाई जल से लेने के बाद जब पोषण हुआ तो इन्होंने क्या किया? हाँ, इन कैप्सूल ने अपनी प्रतिकृति कर ली, ठीक है। इन्होंने क्या करी? अपनी प्रतिकृति करी, जिससे मतलब कि हमारे पास एक कोशिका थी तो इस एक कोशिका से यहाँ पर दो बन गई, ठीक है। और इस तरीके से भाई यहाँ पर क्या हुआ, हमने कहा कि एक सेल से दो सेल बन गई, ठीक है। तो भाई यहाँ पर जो जीवन का प्रथम अकोशिकीय रूप था वो क्या था? हम्म, जीवन का प्रथम अकोशिकीय रूप तीन अरब वर्ष पहले पैदा हुआ था, इस चीज को ध्यान रखना है। और ये भी कह सकते हैं कि हो सकता है वो एक अणु के फॉर्म में हो या फिर मॉलिक्यूल के फॉर्म में हो, ठीक है। बढ़िया, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई। हम्म, चलो बढ़िया है, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। देखो आपकी बुक में इस तरीके से दे रखा है डायग्राम। अब आता है भाई जैव विकास, ठीक है। तो जैव विकास के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? हम्म, तो जैव विकास के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ लिखेंगे हम कि भाई साहब पृथ्वी के निर्माण के बाद कुछ चीजें हैं समझने वाली कि पृथ्वी के निर्माण के बाद उस पर कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों से अकार्बनिक पदार्थों से क्या हुआ? हाँ, जीव व निर्जीव जगत बने, ठीक है। मतलब कि क्या बने, हम्म, कि कार्बनिक से क्या बने, जीव बने, और अकार्बनिक से निर्जीव बने, ठीक है। दो चीजें यहाँ पर हो गई, कार्बनिक से जीव बने और अकार्बनिक से निर्जीव बने। मतलब कि भाई जीव यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, जैव विकास, ठीक है ना, जैव विकास हुआ। और निर्जीव यानी कि यहाँ पर अकार्बनिक विकास हुआ, ठीक है। ये दो चीजें क्लियर हो गई, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। फिर यहाँ पे दूसरी चीज हम क्या कहेंगे कि पृथ्वी पर जो जीव थे, पृथ्वी पर जीवों के उद्भव व उनके विकास को ही क्या कहते हैं हम, जैव विकास कहते हैं, ठीक है, जैव विकास कहते हैं। ठीक है, कि जो पृथ्वी पर जो जीव हैं और जो उनका उद्भव हुआ है उसके विकास को ही जैव विकास बोला गया। ठीक है, फिर हमने कहा कि ये कैसी है, धीमी लेकिन निरंतर क्रिया थी ये, है ना। ये कैसी है, धीमी, कैसी है ये, धीमी लेकिन रुकी नहीं है, ये निरंतर है। ठीक है, इसका मतलब कि आज प्रति, आज जो है ये क्या बोलते हैं, प्रमाणित किया जा चुका है कि हर एक जीव का विकास दूसरे जीव की विभिन्नताओं के कारण हुआ है। ठीक है, तो ये प्रमाणित किया जा चुका है, प्रमाणित किया जा चुका है कि हर एक जीव का निर्माण या विकास, जीव का विकास, जीव का विकास दूसरे जीव में विभिन्नताओं के कारण जैव विकास से हुआ था, जैव विकास से हुआ था। ठीक है, कि भैया जो भी कोई नया जीव बना है तो जो उसका पुराना जीव होगा उसमें कुछ ना कुछ विभिन्नताएं आई होंगी कि जिसकी वजह से नए जीव में जो है इतने सारे बदलाव आ गए पुराने जीवों के मुकाबले। ठीक, अब जब ये विकास यहाँ पर हुआ है, है ना, विकास यहाँ पर हुआ है तो इसको सिद्ध करने के लिए प्रमाण भी चाहिए थे, वरना लोग कैसे यकीन करेंगे। ठीक है, तो जैव विकास के प्रमाण के ऊपर आ जाते हैं कि भाई कौन कौन से प्रमाण थे। तो नंबर वन पे हमने क्या बोला, तुलनात्मक, तुलनात्मक आकारिकी, आकारिकी व शरीर रचना के प्रमाण। ठीक है, पहली चीज तो ये आ गई हमारे पास। ठीक, दूसरी चीज क्या आई हमारे पास, बताइए, कौन बताएगा? हाँ, कौन बताएगा बताओ। दूसरा आ गया भाई आपका जो जीवाश्म थे, जीवाश्म के, जीवाश्म के या फिर बोलो जीवाश्म विज्ञान के, विज्ञान के प्रमाण। ठीक, तीसरा क्या आ जाएगा आपके पास, तीसरा हमारे पास आ गया भाई संयोज, संयोजक कड़ियों के प्रमाण, कड़ियों के प्रमाण। ठीक है, फिर क्या आ जाएगा आपके पास चौथे नंबर पे, चौथे नंबर पे आ गया जैव रसायन, रसायन, ठीक। फिर क्या आ जाएगा आपके पास, फिर आ गया भाई चयन, चयन के प्रमाण, है ना। उसके बाद क्या आ गया, अवशेषी अंग, छह नंबर पे अवशेषी अंगों के प्रमाण, ठीक है, ओके। उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पर, हाँ सेवेंथ नंबर पे यहाँ लिख देते हैं, सेवेंथ नंबर पे आया तुलनात्मक भ्रूणिकी से भ्रूण विज्ञान के प्रमाण, और लास्ट में क्या आ गया, पूर्वजता से, ठीक है, या पूर्वजता के प्रमाण, ठीक है। ये सारी चीजें हमें एक एक करके पढ़नी है, पूर्वजता के प्रमाण, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें हमको एक एक करके यहाँ पर पढ़नी है, ओके। इतनी बात समझ में आई सबको, क्लियर सबको, है ना? चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। एक एक करके क्या करते हैं, इन सब चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। चलिए ठीक है, अब समझते हैं इनको एक एक करके। जो आठ पॉइंट हमारे पास आए हैं कि आठ पॉइंट एक्चुअली में क्या है, ठीक है। आ जाओ, तो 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 अरे बाप रे, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले क्या आ जाता है, देखो जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास आते हैं समजात और समवृत्ति अंग, ठीक है, सबसे पहले ये आता है। लेकिन ये किसके अंदर आते हैं, तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से, है ना, और यहाँ पर हम क्या डालते हैं, यहाँ डालते हैं हम तुलनात्मक, तुलनात्मक आकारिकी, तुलनात्मक आकारिकी व शरीर रचना के प्रमाण, ठीक है। हम बात करते हैं इसके बारे में जो नंबर वन था हमारा, ठीक है। तो यहाँ पर हम किसकी बात करेंगे, तो एक्चुअली में यहाँ पर हम दो अंगों के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कि उनमें जैव विकास क्या है, ठीक है, दो अंग, ठीक है, कि इनमें जैव विकास, ठीक है, जैव विकास, ठीक है। तो वो कौन से हैं दो अंग, हम्म, कौन से आ जाएंगे बताओ, बताओ कौन से आएंगे दो अंग? तो भाई वो अंग हमारे पास क्या आएंगे, एक आ गया आपके पास समजात अंग, ठीक है, और दूसरा क्या आ जाता है आपके पास समवृत्ति ठीक, एक आ गया समजात अंग और दूसरा क्या आ गया? समवृत्ति अंग। ठीक, चलो फिर इन दोनों को समझ लेते हैं यहाँ पर कि समजात और समवृत्ति अंग क्या है। इन दोनों के बीच में क्या करते हैं, एक दीवार बना देते हैं। लो, ये आ गया आपका समजात, ठीक है, और यहाँ क्या आ गया आपका समवृत्ति, ठीक है ना। जब मैं समजात अंग की बात करती हूँ तो समजात अंग को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम होमोलोगस ऑर्गन। ठीक है, क्या बोला हमने इसको? होमोलोगस ऑर्गन बोला। फिर समवृत्ति को क्या बोला हमने? एनालोगस ऑर्गन। ठीक, चलो पहली चीज तो ये हमने सीखी यहाँ पर। फिर जब हम बात करते हैं भाई इन अंगों के बारे में, तो ये अंग वो होते हैं जो समान कोशिका, समान कोशिका से क्या होते हैं? हाँ, समान कोशिका से, अगर मैं इसकी उत्पत्ति कहती हूँ कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, ठीक, तो इसकी उत्पत्ति कहाँ हो रही है? समान कोशिका से, एक ही तरीके की कोशिका से उत्पत्ति हो रही है। ठीक है, फिर लेकिन जब वो जो कोशिका है मैं उनके कार्य की बात करती हूँ तो उनके कार्य क्या हो जाते हैं, लेकिन अलग-अलग प्रकार के, अलग-अलग प्रकार के काम हो जाते हैं इनके। कोशिका से मतलब जो उनकी उत्पत्ति है वो एक ही कोशिका से हो रही है, लेकिन उनके प्रकार जो कार्य है वो क्या है, अलग-अलग हो जाएंगे, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ उल्टा हो जाता है। यहाँ पर अगर मैं इनकी उत्पत्ति की बात करती हूँ तो इनकी जो उत्पत्ति होती है ये क्या होती है, ये भिन्न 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 कोशिकाओं से होती है। ठीक है, और जब मैं इसके कार्य की बात करती हूँ, ठीक, तो कार्य क्या है इसके, एक समान होते हैं। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई कि मैडम जी क्या बोल रही हैं? समजात और समवृत्ति अंगों के बारे में बताइए, कितने को समझ में आ गई है? हम्म, चलो बढ़िया, सबको समझ में आ गई। तो देखो अब हमारे पास आते हैं अपसारी और अभिसारी। ठीक, तो अगर मैं अपसारी और अभिसारी की बात करती हूँ, अब इन दोनों के बीच में भी लो हम एक दीवार बना देते हैं। ये आ गए आपके अपसारी विकास, ठीक है, और ये क्या आ जाएगा आपका अभिसारी विकास, दो चीजें आ जाएंगी, ठीक। तो जब मैं किसकी बात करूंगी, मैं अपसारी की बात करते हैं, तो यहाँ जब इसकी बात करते हैं तो यहाँ कौन से अंग आते हैं, यहाँ आपके आते हैं समजात अंग, ठीक है। समजात अंग के भैया जिनके कार्य अलग अलग थे लेकिन कोशिका से उत्पत्ति इनकी एक सी कोशिका से उत्पत्ति हुई थी, ठीक है ना। तो इसमें आते हैं समजात अंग। पर जब मैं अभिसारी की बात करती हूँ, अभिसारी में कौन से अंग आते हैं, समवृत्ति अंग आते हैं, समवृत्ति अंग, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं भैया जैव विकास के बारे में, ठीक है। तो यहाँ जब जीवों के पूर्वजों की बात होती है, जो जीवों के पूर्वज हैं, है ना, तो पूर्वज कैसे थे इनके, एक समान थे, ठीक है। इनके पूर्वज क्या थे, एक समान थे, ठीक है। और जब क्या हुआ, जब पूर्वज क्या थे, एक समान थे, जब लेकिन जब जीव अलग अलग वातावरण में गए, वातावरण में गए, ठीक है, तो इस कारणवश, ठीक है, तो इस कारण क्या हुआ, इस कारण अंगों के कार्य में क्या हो गया, परिवर्तन आ गए, परिवर्तन आ गया, ठीक है। इस कारण क्या हुआ कि अंगों के जो कार्य थे उनमें परिवर्तन आ गया। ये तो हमारे समजात अंग में हुआ। फिर अगर मैं समवृत्ति अंग की बात करती हूँ तो यहाँ पे क्या खेल हुआ भाई, यहाँ पर जो पूर्वज थे, यहाँ पर जो पूर्वज थे वो क्या थे, अलग-अलग थे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि वातावरण में, वातावरण में बदलाव हुआ, ठीक है, बदलाव हुआ और क्या हुआ, वो एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, है ना, एक ही जैसे वातावरण के कांटेक्ट में आए, एक ही वातावरण में आए, एक ही वातावरण में आए। तो भाई जब एक जैसे वातावरण में आ गए तो क्या हुआ, जो उनके अलग-अलग अंग थे तो अंगों ने समान कार्य करना शुरू कर दिया, समान कार्य करना शुरू किया, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई बताओ। इन चीजों में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि अपसारी और अभिसारी विकास क्या है। जब अपसारी की बात होगी तो समजात अंगों की बात करेंगे और अभिसारी की बात होगी तो समवृत्ति अंगों की बात करेंगे। क्लियर? हम्म, ये देखो, ये आपके समजात अंग हैं। हम्म तो प्राणियों के शरीर में ऐसे अंग जो उत्पत्ति एवं संरचना में समान होते हैं लेकिन कार्यों में भिन्न होते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। हम्म जैसे कि मनुष्य के हाथ हो गए, चमगादड़ और पक्षियों के पंख हो गए, मगर, छिपकली एवं घोड़े के अग्रपाद आदि, ये क्या है, समजात अंग हैं। ठीक, फिर अगर मैं समवृत्ति या तुल्य रूपी अंग की बात करती हूँ तो जीवों के इन अंगों या संरचनाओं को जो रचना तथा उत्पत्ति में क्या है, भिन्न होते हुए भी क्या काम कर रहे हैं, कार्य में समानता दिखा रहे हैं। ठीक है, तो ये समवृत्ति अंग कहलाएंगे। इस प्रकार की समानता समवृत्तिता कहलाती है। जैसे कि एग्जाम्पल में हम क्या कहेंगे, तितली के पंख, पक्षी के पंख, चमगादड़ के पंख समवृत्तता को प्रदर्शित करते हैं ये सारे के सारे। ठीक है, तो अगर आपके पास एग्जाम में पूछा जाए डिफरेंसेस, तो समजात अंग में ये लिखोगे और समवृत्ति अंग में ये लिखोगे। करेक्ट? इतनी बात समझ में आ गई? क्लियर सबको? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं और क्या बात करते हैं भाई, जीवाश्म के प्रमाण की बात करते हैं हम लोग। ठीक है, कि जीवाश्म का प्रमाण। ठीक है, तो जब हम जीवाश्म के प्रमाणों की बात कर रहे हैं भाई, तो क्या है यहाँ पर, हम कि हमने बोला अवसाद या तलछट चट्टान। ठीक है, यहां से हमको क्या मिलता है, जीवाश्म मिलता है। ठीक, जीवाश्म मिलता है यहां से, यहां से। ठीक है, फिर अगर जीवाश्म के अध्ययन की बात करते हैं हम, है ना, हमने कहा कि जो जीवाश्म का अध्ययन है, जीवाश्म का अध्ययन क्या कहलाता है, जो जीवाश्म का अध्ययन होता है क्या कहलाएगा वो, पेलियंटोलॉजी। ठीक है, पेलियंटोलॉजी। ठीक है, इतने चीज सब बच्चों को क्लियर, ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है। लो, दोनों की दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है। अब बताओ ये दो चीजें सबको क्लियर हो गई, हो गई ना, है ना? ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। हाँ, अब जो अवसादी चट्टान होती है, ठीक है, देखो समझो, जो अवसादी चट्टान है, ठीक है, और, और भूपर्पटी के क्रॉस सेक्शन में एक तलछट में एक तलछट व दूसरे तलछट की परतें मिलती हैं।
मतलब कि भाई यहाँ पर कहना चाह रहा है कि जो अवसादी चट्टान होती है और जो भूपर्पटी होती है, तो उन दोनों के बीच का जो क्रॉस सेक्शन होता है, मतलब एक लेयर और दूसरे लेयर के जो बीच वाला हिस्सा है, यहाँ पर उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो तलछट होते हैं, तलछटों की जो भिन्न परतें होती हैं, है ना, तल छटों की भिन्न परतों में भिन्न जीव रूप जीवाश्म, जीवाश्मों के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। अलग-अलग जो जीव होते हैं वो अलग-अलग जीवाश्मों के रूप में यहाँ पर ये तलछट होती हैं इनमें पाए जाते हैं, ठीक है। और क्या होता है, और उस काल, और उस काल के जीवों का क्या करते हैं वो, हाँ, जीवों का प्रतिनिधित्व करते हैं, प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है, करते हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं, थर्ड पॉइंट देखते हैं कि यहाँ पर जब ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दर्शा रहे हैं कि हाँ भाई हमें क्या है, इनके जीवाश्म है, उसके बाद क्या होता है, तो यहाँ पर क्या होता है, हम्म, यहाँ पर जब जो मूल जीव होते हैं, यानी कि जो ओरिजिनल जीव हैं, मूल जीवों के शरीर जो होते हैं, शरीर रेत में दब जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर केस आता है कि जो जीव है, जो ओरिजिनल जीव है, वो क्या हुआ है, वो रेत में क्या हुआ है, दब गया है। फिर क्या होता है, हाँ, जब दब जाते हैं तो, तो ये क्या करते हैं, ये कालांतर यानी कि बहुत लंबे टाइम तक क्या करते हैं, चट्टान जो होती है, कालांतर में चट्टान का निर्माण करते हैं, ठीक है। चट्टान का क्या कर रहे हैं, ये निर्माण कर रहे हैं बहुत लंबे टाइम तक। फिर जो मृत जीव होते हैं, इसके बाद, इसके बाद जो मृत जीव होते हैं, मृत जीव, ठीक है, तो मृत जीव जो होते हैं वो क्या करते हैं, मृत जीवों को चट्टानों में बदलना, चट्टानों में बदलना क्या कहलाता है, अश्मि भवन, अश्मि भवन कहलाता है, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, पेलियंटोलॉजी कहते हैं, ठीक है।
ओके, कहलाता है। जीवों को चट्टान, मृत जीवों का चट्टानों में बदलना अश्मिभवन यानी कि पेलियंटोलॉजी कहलाता है। करेक्ट, इतनी बात समझ में आई? चलो बढ़िया। अब इन जीवों के चिन्ह जो है क्या हो गए भाई, शेष रह जाते हैं, बाकी सारा काम निपट गया है, लेकिन जो इनके क्या है, ये जो जीव हैं, इन जीवों के जो चिन्ह हैं, ठीक है, वो क्या है, शेष रह जाते हैं, यानी कि बच जाते हैं, शेष रह जाते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। जो क्या कहलाते हैं, जीवाश्म यानी कि फॉसिल कहलाते हैं। ठीक है, फिर इनके अध्ययन को क्या बोलते हैं हम, हम्म, ये तो क्या कहलाएगा, प्लैंक्टोलॉजी कहलाएगा। ठीक है, क्या कहलाया, प्लैंक्टोलॉजी कहलाया, प्लैंक्टोलॉजी। ठीक है, और जो इनका अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। अध्ययन क्या कहलाएगा, अध्ययन कहलाता है पेलियंटोलॉजी। ये क्या है, प्लैंक्टोलॉजी, ठीक है, और ये क्या है, पेलियंटोलॉजी, करेक्ट। तो जो जीवाश्म होता है वो क्या करता है, जैव विकास के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इंपॉर्टेंट प्रमाण देता है। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल हम किसका ले सकते हैं, जैसे कि हम एग्जाम्पल किसका ले सकते हैं, हाँ, आ, जब मैं उदाहरण की बात करती हूँ तो उदाहरण में आप किसका ले सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, है ना, आर्की आर्कियोप्टेरिक्स, ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स आ गए आपके, फिर आपके डायनासोर आ गए हैं, ठीक है, डायनासोर आ गए, आदि मानव आ गए, ठीक है, ये सब क्या है, ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं, जो जैव विकास है, जो जैव विकास है इनका क्या करते हैं, ठोस प्रमाण देते हैं, ठोस प्रमाण देते हैं। ठीक है, अब बताओ इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है सारी की सारी चीजें? हाँ, मुझे ही नहीं लगता कि यहाँ पर आप लोगों को कोई डाउट होना चाहिए। अब बताओ क्लियर है सारी चीजें ना? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। अब आते हैं भाई जैव रसायन के कार्यिकी के प्रमाण। ठीक है, तो जब जैव रसायन के प्रमाण की बात हो रही है तो भाई जो प्रायोगिक रूप में जैव विकास के प्रमाण प्रस्तुत करता है, क्या करता है ये जैव रसायन? ये जो जैव रसायन होता है ये क्या काम करता है? हाँ, ये प्रायोगिक रूप यानी कि एक्सपेरिमेंटल रूप से, ठीक है, रूप में जैव विकास के प्रमाण प्रस्तुत करता है। ठीक है, जैसे कि जैसे कि हमने क्या बोला, जैसे कि सभी जीवों की कोशिका के जीव द्रव्य में क्या होता है, कार्बन होता है, है ना। कि जैसे कि हमने क्या बोला, जैसे कि आप बोल सकते हो सभी जीवों की कोशिका में क्या होता है, जीव द्रव्य। ठीक है, ये जो जीव द्रव्य है इसमें क्या होता है, इसमें कार्बन होता है। ठीक है, और कार्बन के साथ क्या होता है आपका, ऑक्सीजन होता है। ठीक है, ऑक्सीजन आ गया, नाइट्रोजन आ गया, है ना। ये सब के सब क्या है, ये कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, पाई जाती है, जो क्या करते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन व वसा का निर्माण, ठीक है, निर्माण करते हैं। ठीक, इतनी बात क्लियर सबको, है ना, सबको क्लियर है। सभी जीवों के एंजाइम की संरचना भी सेम होती है और इन, उन, वो जो एंजाइम होते हैं उनके काम भी सेम होते हैं। सिंपल सी चीज़ है कि हम जानते हैं कि जो सभी जीव होते हैं, सभी जीव जो होते हैं, जीवों के अंदर जो एंजाइम होते हैं, ठीक है, ये जो एंजाइम्स होते हैं इनकी संरचना भी सेम है, ठीक है, सबके सबके केस में संरचना भी एक सी होती है, ठीक है, एज वेल एज प्लस हम ये कह सकते हैं कि इनके कार्य भी सेम होते हैं, कार्य भी एक से होते हैं, ठीक है, उनकी संरचना भी सेम है और उनके काम भी सेम है। ठीक, सभी जीवों के हार्मोन्स लगभग समान काम करते हैं, ये चीज भी हम जानते हैं। तो हम कह सकते हैं कि भाई जो सभी जीव होते हैं, सभी जीवों के जो हार्मोन्स हैं, है ना। ये जो हार्मोन्स है क्या करते हैं, ये लगभग समान काम करते हैं, समान कार्य करते हैं या काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे कि हम एग्जाम्पल लेते हैं, अगर ह्यूमन बीइंग में क्या होता है, ह्यूमन बीइंग में थायरोक्सिन होता है। हम्म, अगर हम मनुष्य की बात करते हैं, जैसे कि आप एग्जाम्पल ले लो, मैं बोलती हूँ कि भैया मनुष्य में क्या है, मनुष्य में कौन सा हार्मोन है, थायरोक्सिन, ठीक है, थायरोक्सिन हार्मोन है। ये क्या करता है थायरोक्सिन हार्मोन है, इसका अगर इंजेक्शन जो है, इसका इंजेक्शन अगर मेंढक के, मेंढक के इसका जो इंजेक्शन है, अगर वो मैं क्या करती हूँ, वो मेंढक क्या कर रही हूँ मैं, वो मेंढक के क्या कर रहे हैं, हाँ मेंढक के थायराइड, मेंढक के थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि जो होती है आ, सब में होती है, मनुष्य में भी होती है और मेंढक में भी होती है। तो अगर यहाँ ये जो थायराइड ग्रंथि इस मेंढक की हम बात कर रहे हैं, इसमें ये थायराइड ग्रंथि नहीं है, ठीक है। तो हमने क्या बोला, ये जो थायरॉक्सिन हार्मोन का इंजेक्शन है हम ऐसे मेंढक के अंदर लगाते हैं जिसमें कि ये थायराइड ग्रंथि क्या है, नहीं है, यानी कि थायराइड ग्रंथि रहित टेडपोल की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, टेडपोल, ठीक है, लार्वा में लगाया जाए तो क्या होगा बताओ, हाँ क्या होगा? अरे सिंपल सी चीज है, अगर ऐसे टैडपोल लार्वा में ऐसा इंजेक्शन लगाया जाएगा थायरॉक्सिन हार्मोन का तो क्या होगा, वो जो टैडपोल होगा वो क्या होगा, वयस्क में बदल जाता है भाई, ठीक है। तो क्या होगा, तो सिंपल सी चीज है, जो वो क्या करेगा, जो वो मेंढक होगा है ना, मेंढक का जो लार्वा है किस में बदल जाएगा, वो वयस्क में, ठीक है, बदल जाता है, ठीक। इतनी चीजें क्लियर सबको, राइट, यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं है, है ना। चलो अब सभी जीवों के जो गुणसूत्र होते हैं, तो यहाँ पे हमको एक पेज बढ़ाना पड़ेगा ना, चलो कोई बात नहीं, हम एक पेज बढ़ा लेते हैं, सिर्फ एक ही एक ही सेंटेंस यहाँ पे समझाना बाकी रह गया है, तो उसके लिए हम एक पेज बढ़ाएंगे, ठीक, कि भैया सभी जीवों के अंदर हम जानते हैं कि गुणसूत्र होता है, ठीक है, और गुणसूत्र में क्या होता है, हम्म हमने कहा कि सभी जीवों में क्या है, सभी जीवों में गुणसूत्र होता है, ठीक है, सबको मालूम है कि सब में होते हैं, ठीक है। और ये जो गुणसूत्र हैं इनमें क्या होता है, न्यूक्लिक क्या होता है, न्यूक्लिक अम्ल होता है, न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। और क्या होता है, प्रोटीन होता है, है ना, प्रोटीन के बने होते हैं, ठीक है। और जो डीएनए होता है, जब मैं डीएनए की बात करती हूँ तो डीएनए किसका बना होता है, न्यूक्लियोटाइड्स का, न्यूक्लियोटाइड्स का, ठीक है। तो सबके अंदर यही सेम चीजें होती हैं, ठीक है, जो कहीं ना कहीं क्या मतलब बोला जाए कि हम जानते हैं कि ये क्या है, सबके सब केमिकल का खेल है। तो जो केमिकल है, रासायनिक जवा, अम, प्रमाण है, है ना, रासायनिक जैव प्रमाण है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये, ठीक है। तो इसीलिए भी इसको हमने एक प्रमाण माना है रसायन को, ठीक है, कि भैया ये हमारे, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारे अंदर क्या है, केमिकल है, रसायन है। तो अगर जीवाश्म बन भी जाएगा ना, तब भी वो जो रसायन है वो क्या करेंगे, बहुत टाइम बाद भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे बताने में कि अच्छा ये इंसान तब ऐसा रहा होगा, इसके अंदर तब ऐसी बीमारी रही होगी, इसके अंदर ये ये चीज़ें होंगी, ठीक है। चलो फिर इसके बाद आता है तुलनात्मक श्रोणिकी के प्रमाण, ठीक है। तो इसकी जब हम बात करते हैं तो यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं भ्रूणात्मक प्रमाण की, ठीक है ना। किसकी बात कर रहे हैं हम, भ्रूणात्मक प्रमाण की। यानी कि यहाँ पर हम ये बात करेंगे कि जो भ्रूण बनता है, कि जो भ्रूण बनता है ना, भ्रूण बनने के समय पर जो सारे के सारे भ्रूण होते हैं, सारे के सारे जीवों के जो भ्रूण होते हैं, जो सारे के सारे जीवों के भ्रूण होते हैं, वो कैसे होते हैं, एक से होते हैं, एक से होते हैं, ठीक है। उनको क्या है, पहचाना नहीं जा सकता है। हम उनको कब पहचान सकते हैं, जब वो विकसित होते हैं, ठीक है। इनको हम कब पहचान सकते हैं, पहचान सकते हैं जब वो क्या हो जाते हैं, जब वो विकसित होते हैं। तो हम लिखेंगे विकसित होने पर, ठीक है। कब होगा भाई, विकसित होने पर। इतनी बात क्लियर कि भ्रूणात्मक प्रमाण में हम क्या बात करेंगे, भ्रूणात्मक प्रमाण में हम यही बात करेंगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर इसको लिखते हैं और समझते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या क्या समझेंगे, यहाँ पे ऑब्वियस सी चीज़ है कि हम भ्रूण के बारे में ही समझ रहे हैं। तो भैया सभी जीव अपने जीवन का जो प्रारंभ करते हैं, है ना, सभी जीव अपने जीवन का प्रारंभ एक कोशिका से करते हैं और ये चीज हम जानते हैं, है ना, कोशिका से करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, युग्मनज। ठीक है, युग्मनज कहते हैं, यानी कि हमने बोला जाइगोट। करेक्ट। इतनी चीज सबको क्लियर है ना कि सारे के सारे जीव क्या कर रहे हैं, एक कोशिका से अपना जीवन शुरू कर रहे हैं, जिसको हमने जाइगोट बोला। हम्म, इसके बाद भाई इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त यदि सभी कशेरुक वर्गों के प्रारंभिक वर्गों के प्रारंभिक, प्रारंभिक भ्रूण को एक साथ, भ्रूण को एक साथ रख के देखा जाए, भ्रूण को एक साथ रख कर देखा जाए तो क्या देखोगे आप वहां पर? हाँ, तो उसको हम पहचान नहीं सकते हैं, पहचान नहीं सकते हैं, क्योंकि वो सब क्या हैं, एक जैसे लगते हैं। कैसे एक जैसे लगते हैं? हम्म, कैसे एक जैसे लगते हैं बताओ? कि भाई जैसे मछली हो गई है ना, मछली है, सुअर है, ठीक है, कछुआ है, ठीक है, मुर्गा है और मनुष्य है। तो भाई इन सबके जब भ्रूण को आप देखोगे ना तो सारे के सारे जो है ये शुरुआत में एक से नजर आएंगे। जब एक प्रॉपर टाइम के बाद जब ये विकसित होना शुरू कर देते हैं तब हमको पता चलता है कि अच्छा ये मछली है, ये सुअर है, ये कछुआ है, ये मुर्गा है और ये मनुष्य है, तब पता चलता है हमको। ठीक है, शुरुआती दिनों में हम नहीं बता सकते कि किसका भ्रूण है जब तक कि हम उसके रसायन जो है उसके अंदर उसका टेस्ट ना करें। लेकिन फिर भी चीज़ ये है कि हमने क्या बोला, जैव प्रमाण में रसायन देखे, रसायन भी सबके अंदर एक ही होते हैं, डीएनए होता है, न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ठीक है, तो वहां भी कंफ्यूजन हो जाता है, है ना। इसीलिए कि हम बोल सकते हैं, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि जो क्या है, मानव का, मानव का जो विकास हुआ है, इसीलिए, इसलिए हम बोल सकते हैं हैं कि मानव का विकास मछली जैसे किसी प्राणी से हुआ है, मछली जैसे किसी प्राणी से हुआ है। ठीक है, पर ये सुनने में थोड़ा अजीब लगता है ना कि मछली जैसे प्राणी से ऐसे कैसे हो गया यार, है ना। लेकिन अब ठीक है, हम ऐसा मान सकते हैं, ऐसा बोल सकते हैं कि मानव का जो विकास हुआ है वो कैसे हुआ है, किसी मछली जैसे प्राणी से हुआ है। ठीक है, फिर भाई यहाँ पर एक बदलाव आया। यहाँ पर आए कौन आए, यहाँ पर हमारे पास कौन आए, यहाँ पर एक वैज्ञानिक आए वैन डियर। ठीक है, कौन आए, Van Beer, sorry <laughs> Deer, Van Beer आए। इन्होंने एक वो दिया, क्या बोलते हैं उसको, अम, नियम दिया इन्होंने एक, जिसका नाम क्या था, बायो, बायो जेनेटिक नियम का प्रतिपादन किया, का प्रतिपादन किया। ठीक है, तो इनके हिसाब से क्या था, ये जो प्रतिपादन इन्होंने दिया था, ठीक है, इनके हिसाब से यहाँ पर क्या चीजें इंक्लूड थी। तो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने बोला भाई सबसे पहली चीज कि जो भ्रूण है, है ना, कि जो भ्रूण में पहले सामान्य लक्षण आते हैं, सामान्य लक्षण आते हैं, ठीक है, और उसके बाद क्या होते हैं, बाद में विशिष्ट आते हैं, विशिष्ट लक्षण आते हैं। उन्होंने ऐसा बोला, ठीक है, कि पहले सामान्य लक्षण आ जाएंगे, बाद में विशिष्ट लक्षण आएंगे। फिर उन्होंने कहा कि जाति के विशिष्ट लक्षण जो होते हैं ना, वो सबसे आखिर में आते हैं। ठीक, उन्होंने क्या बोला कि जो जाति होती है, चाहे वो मनुष्य है, मुर्गा है, मछली है, कोई भी है, तो उसके जो लक्षण हैं, हम्म, जाति के विशिष्ट लक्षण जो होते हैं, ठीक है, वो क्या है, सबसे बाद में आते हैं। उन्होंने ऐसा बोला, सबसे बाद में आते हैं। ठीक, ये बोला उन्होंने। फिर उन्होंने एक और यहाँ पे लाइन उन्होंने ऐड ऑन कर दी। क्या लाइन ऐड ऑन करी उन्होंने यहाँ पर, कि जो जंतु होते हैं, ठीक है, जो जंतु होते हैं, जंतु अपनी भ्रूण अवस्था में, जंतु अपनी भ्रूण अवस्था में अपनी, अपनी पूर्वज जाति को दर्शाते हैं।
ठीक है, उन्होंने ये तीन बातें जो थी ऐड ऑन करी थी अपने इस नियम में। ठीक है, और ये नियम क्या है, ये नियम इंपॉर्टेंट है वैन बियर का, तो इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। ठीक है, फिर इसके बाद एक और महान वैज्ञानिक जी आते हैं। ठीक है, इसके बाद एक और महान वैज्ञानिक आते हैं जिनका नाम क्या है, अर्नस्ट हेकल। आ जाओ देख लेते हैं। हम्म, अर्नस्ट हेकल आते हैं। बहुत से लोग इनको अर्नेस्ट हेकल भी बोलते हैं, ठीक है, लेकिन जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो हमारा क्या आता है, अर्नस्ट हेकल आता है। ठीक है, तो हमारे जो वैज्ञानिक जी आते हैं इनका नाम क्या है, अर्नस्ट हेकल। अर्नस्ट हेकल। ठीक है, इन्होंने क्या था, इन्होंने एक और, इन्होंने क्या दिया था भाई साहब, इन्होंने एक और क्या दिया था, सिद्धांत दिया था जिसका नाम था पुनरावर्तन सिद्धांत। ठीक है, पुनरावर्तन सिद्धांत, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं theory of, theory of recapitulation, ठीक है, तो अब इस थ्योरी के अनुसार यहाँ पर क्या हुआ था, इस थ्योरी के हिसाब से यहाँ पर क्या हुआ था, तो भाई साहब इस थ्योरी के हिसाब से यहाँ पर इसके अनुसार क्या हुआ था, यहाँ पर इसके अनुसार एक व्यक्ति, एक व्यक्ति के भ्रूण के विकास में जाति के उदिकस के इतिहास की पुनरुक्ति होती है। ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं बहुत ही साफ-साफ अक्षरों में कि भाई साहब एंटोलॉजी, एंटोजेनी, एंटोजेनी रिपीट्स, रिपीट्स फाइलोजेनी, फाइलोजेनी, करेक्ट। और ये जो सिद्धांत है कि भैया बोला गया कि व्यक्ति के भ्रूण ने क्या किया, जाति की बहुत पहली जो, जो भी इतिहास था उसको रिपीट किया। ठीक है, तो इसी को हमने क्या नाम दिया, इसी को हमने नाम दिया बायो जेनेटिक्स।
ठीक है, इसी को हमने क्या नाम दिया? बायोजेनेटिक्स नाम दिया। करेक्ट। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई, फटाफट से बता दो। तो इसके बाद हम आगे की प्रक्रिया को बढ़ाते हैं और अपने आगे के टॉपिक्स के ऊपर जाते हैं और चर्चा करते हैं आराम से, है ना। चलो फिर आ जाओ, ठीक है। और बात करते हैं भाई, जैव विकास के प्रमाण तो चल ही रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आते हैं? अवशेषी अंगों के प्रमाण आ जाते हैं हमारे पास, ठीक है। तो अवशेषी अंगों को हम क्या बोलते हैं? इनको हम बोलते हैं भाई साहब वेस्टिजियल, वेस्टिजियल ऑर्गन्स, ठीक है। इनको हमने क्या कहा? वेस्टिजियल ऑर्गन्स कहा, ठीक है। तो यहाँ पर वेस्टिजियल ऑर्गन जो होते हैं ये क्या काम करते हैं? ये भाई प्राणियों में पाए जाने वाले, पाए जाने वाले अनुपयोगी, अनुपयोगी, अनुपयोगी अंगों को, अंगों को अवशेषी अंग कहा जाता है, अवशेषी अंग कहा जाता है, ठीक है। तो भाई ये ऐसे अंग हैं जो हमारे शरीर में क्या है, अनुपयोगी है। मतलब हो सकता है कि बहुत पहले हमारे पूर्वजों के टाइम पे ये जो अंग थे वो उपयोग में आते हो, लेकिन जब हम आज के मनुष्य की बात कर रहे हैं तो ये जो अंग है वेस्टिजियल ऑर्गन जो है, इनका कोई यूज नहीं है, ये क्या है, अनुपयोगी है, ठीक। तो ऐसा माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि ये अवशेषी अंग, ये अवशेषी अंग, ये अवशेषी अंग पूर्वजों में, जो पूर्वजों की आ, क्या बोलते हैं, हमारे जो पूर्वज थे उनमें सक्रिय रहे होंगे, है ना। तो लिख सकते हैं पूर्वजों में क्या थे ये, सक्रिय, पूर्वजों में सक्रिय अवस्था में थे, ठीक है। चलो अब ये जो है, ये अवशेषी अंग जो है, इनका हमारे जैव विकास में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत महत्वपूर्ण है ये हमारे जैव विकास में, ठीक है। तो उदाहरण के लिए हम किसका उदाहरण लेते हैं, चलो आ जाओ उदाहरण की हम बात करते हैं, यानी कि हम अपने एग्जाम्पल्स के ऊपर आते हैं। तो उदाहरण में हम क्या बात करेंगे बताओ, कौन बच्चे हैं जो बता सकते हैं कि भैया मैडम जी उदाहरण में ये ये चीजें आएंगी यहाँ पर। तो उदाहरण में सबसे पहले हमारे पास क्या आ जाता है, कृमि रूपी परेशिका, ये आ जाता है हमारे पास। और क्या आता है हमारे पास? दूसरा हमारे पास आता है निमेषक पटल आ जाता है, ठीक है। और क्या आ जाते हैं हमारे पास? अक्कल दाढ़ आ जाता है, अक्कल दाढ़, ठीक है। फिर हमारे पास जो हमारे कान होते हैं तो कर्ण पल्लव की पेशियां आ जाती हैं हमारे पास, ठीक है। और क्या आ जाती है? पुच्छ कर, जो हमारी पूंछ होती है, ठीक है, जिसको हम क्या लिखते हैं? पुच्छ कशेरुकाएं आ गई, ठीक है। फिर त्वचा पे बाल आ गए, त्वचा पर बाल। तो ये सारी चीजें क्या है, उदाहरण है कि भाई ये हमारे जो पूर्वज थे उनमें हो सकता है एक टाइम के आसपास उनमें ये सक्रिय रही हो, लेकिन जब हम अपनी बात करते हैं, मनुष्य की बात करते हैं जो हम प्रेजेंट टाइम के हैं, तो ये सब ऑलमोस्ट हमारे में से गायब हो चुकी है, कोई यूज नहीं है इनका। चलो फटाफट से एक एक करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हमने कहा अवशेषी अंग वो होते हैं जिनका व्यक्ति कम उपयोग करता है तथा उनकी वृद्धि रुक जाती है, अवशेषी अंग कहलाते हैं, जैसे कि अपेंडिक्स, अक्कलदार, शरीर के बाल इत्यादि, ठीक। देखो कृमि रूपी परे परिशी परेशिका यानी कि वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है, ये है हमारा वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, ये क्या है? हाँ, मनुष्य में ये अवशेषी अंग है। क्या है ये? जब हम मनुष्य की बात करते हैं तो मनुष्य में यह क्या है? अवशेषी अंग है, ठीक है। क्या है ये? अवशेषी अंग है मनुष्य में, ठीक। फिर फिर और क्या लिख सकते हैं? जबकि भाई जो शाकाहारी हैं उनमें इसका यूज होता है, जो शाकाहारी हैं जंतु, ठीक है, उनका क्या है वहां पर ये क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं या ये काम में आती है। कैसे काम में आती है? ये क्या करती है, जो सेल्यूलोज होता है, जो सेल्यूलोज होता है तो ये सेल्यूलोज का क्या करते हैं, पाचन, ठीक। सेल्यूलोज का क्या कर रहे हैं, ये पाचन का काम कर रही है, है ना। अब इसको हमने कृमि रूपी क्यों बोला? तो कृमि रूपी इसलिए बोला कि भाई ये कृमि के जैसी है ना, तो कीड़े के जैसी है ये, है ना। ये क्या है, देखो दिख रहा है आपको, ये कैसे कीड़े के जैसी लग रही है ना, है ना। और जब ये क्या होती है, लंबाई इसकी क्या होती है, बढ़ जाती है, तो ये क्या करती है, दर्द करती है। जब इसकी लंबाई क्या करती है, बढ़ जाती है तो, है ना, दर्द होती है। पतली सी नलिका जैसी है ये और बिल्कुल कीड़े जैसी दिखाई देती है, ठीक है। चलो ये देखो, ये भी छोटी है तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो यहाँ पर ये क्या है, देखो कुछ फंस गया है यहाँ पर, है ना, अपेंडिक्स के अंदर फंस गया है, तो फंसने से क्या होगा, देखो ये बढ़ जाएगी, ये देखो ये बढ़ गई, ठीक है।
चलो फिर आती है ये देखो, ये हमारा ह्यूमन का डाइजेस्टिव सिस्टम है। हमारे ह्यूमन में जो है कहीं इसका कोई यूज नहीं आता है, लेकिन जब हम अगर रैबिट की बात करते हैं, ठीक है, रैबिट की बात करते हैं तो रैबिट में यहाँ पर ये आ जाती है और इसका यूज अच्छे से होता है, ठीक है, क्योंकि रैबिट क्या है, शाकाहारी है। चलो फिर आता है हमारा निमेषक पटल। ये देखो निमेषक पटल मैंने क्या बोला, हमारी आंख के आसपास का ये जो एरिया होता है, ठीक है, ये वाला, ये किनारे वाला एरिया होता है ना, ये वाला एरिया, ये होता है निमेषक पटल, यानी कि निक्टेटिंग मेम्ब्रेन। तो ये हमारे अगर मनुष्य की बात करते हैं, हमारे लिए यूजलेस है। सुबह सुबह जब उठते हैं यहाँ गंदगी होती है, ऐसा भी नहीं होता कि वो गंदगी अपने आप साफ हो रही है, भैया वो हमको खुद साफ करनी पड़ती है, मुंह धोते हुए या अपनी उंगलियों से साफ करनी पड़ती है, अपने आप तो होती नहीं है, है ना। तो यहाँ पर निक्टेटिंग मेम्ब्रेन जो होती है उसके लिए क्या लिखोगे कि ये क्या है, ये है मनुष्य के नेत्रों में भीतरी किनारों पर पाई जाती है, पाई जाती है, ठीक है। कि मैंने कहा ये क्या है, ये किसी की आंख है, इस तरीके से ये, ठीक, इस तरीके से हमारी आंख होती है, है ना, ये हमारी आंख होती है। अब ये जो हमारी आंख है, इसका जो ये वाला हिस्से की बात हो रही है ना, ये वाले, ये है हमारी निक्टेटिंग मेम्ब्रेन, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, निमेषक पटल, निमेषक पटल, जिसका हमारे आज के टाइम में कोई भी यूज नहीं है, ठीक है, इसका कोई भी यूज नहीं है, हाँ ठीक है ना, इसका कोई यूज नहीं है इसका, ठीक है। और क्या लिखोगे आप इसको, और हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, आ, हम और क्या लिख सकते हैं भाई, इससे क्या कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, इससे प्लीका, प्लीका सेमी लूनेरिस रिस, रिस भी कहते हैं। ये क्या है, मनुष्य में क्या है, अनुपयोगी है, लेकिन कुछ ऐसे जीव हैं जिनका बहुत यूज है भाई साहब, है ना, मनुष्य में अनुपयोगी है। लेकिन अगर मैं मेंढक की बात करती हूँ, है ना, और मेंढक की बात करती हूँ, पक्षी की बात करती हूँ, ठीक है, और खग की बात कर रही हूँ, खग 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 की बात कर रही हूँ, तो इनमें क्या है, ये अभी भी सक्रिय है, मतलब इनमें अभी भी ये काम करते हैं, ठीक है। जो इनमें कॉर्निया होता है इनकी आंखों में, उसको साफ करने का काम करते हैं। देखो कैसे करते हैं, मनुष्य में तो अनुपयोगी है, हमारे लिए यूजलेस है ये, ठीक है, ये हमारे लिए यूजलेस है बिल्कुल, क्योंकि इसका क्या यूज हो रहा है बताओ, कोई यूज नहीं हो रहा हमारे शरीर में। हाँ लेकिन ये देखो यहाँ पे अगर हम इसको देखते हैं तो देखो आप देख रहे हो किस तरीके से अपनी आंखों को कर रहा है। ये क्रोकोडाइल की आंख है। किसकी आंख है? क्रोकोडाइल की, ठीक है। ये देखो जो पानी आ रहा है इसकी आंख पे, ये साफ कर रहा है। देखो ये देखो, ये कॉर्निया को साफ कर रहा है, निमेषक पटल। अरे बाप रे, इसके बाद आ गया अक्कल दाढ़। ये देखो ये हमारी अक्कल दाढ़ है जो बिल्कुल आखिरी में आती है, ठीक है। तो मनुष्य में ये क्या है, ये आपका क्या है, तृतीय मोलर है, है ना, तृतीय मोलर दांत है जो प्राइमेट्स में क्रियाशील होता है सिर्फ, ठीक है। ये क्या होती है, अर्ध विकसित होती है। अगर मैं अक्कल दाढ़ की बात करूं, ये क्या है, अर्ध विकसित, ठीक है। और मनुष्य में क्या है, ये मनुष्य की बात करते हैं तो उसमें क्या है, ये मनुष्य में, हाँ, ये तृतीय मोलर दांत है, ठीक है। और ये क्या है, सिर्फ और सिर्फ प्राइमेट्स जो होते हैं, प्राइमेट्स में क्या है, ये क्रियाशील, ठीक है ना, प्राइमेट्स में ये क्रियाशील है, ठीक। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है कर्ण पल्लव की पेशियां, यानी कि मसल्स ऑफ ईयर पिन्ना, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, हम्म, यहाँ पे क्या होता है, हम अगर हम कानों की बात कर रहे हैं तो आ, कर्ण पल्लव ये क्या है भाई साहब, ये भी जब हम बात कर रहे हैं तो ये क्या है, ये मनुष्य में बाह्य कर्ण पिन्ना में पेशियां पाई जाती हैं, परंतु यह परंतु यह कर्ण को गतिशीलता नहीं देती हैं, गतिशीलता नहीं बना पाती हैं, ठीक है। लेकिन जब हम बात किसकी करते हैं, भैंस की करते हैं, ठीक, या कुत्ते की करते हैं, या गाय की करते हैं, ठीक है, तो इनमें क्या है, ये इनमें सक्रिय है, इनमें अभी भी ये जो कर्ण पल्लव है इनका इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है, इनमें अभी भी इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। बताओ ये जब मनुष्य का कान है ये हमारे किस काम में आ रहा है? जैसे कि मैं हूं, मैं अपने कान के पीछे ऐसे ऐसे बाल करती रहती हूँ, तो हमने अगर क्या किया, हमने स्टाइल दिखा दिया, लो ऐसे गॉगल लगाते हैं, गॉगल के जो डंडियाँ होती है वो यहाँ आ जाती है, है ना, मास्क लगाने के काम आ जाता है, ठीक। और किस किस काम में आ रहा है? मेरे ख्याल से तो और किसी काम में नहीं आ रहा है, है क्यों?
ईयर पिकरिंग, कानों में इस इतनी सारी लड़कियां फैशन करवा लेती हैं, लड़के फैशन करवा लेते हैं, है ना, तो कानों में भी इस्तेमाल में आ रहा है ये, है ना। फिर अगर मैं बात करती हूँ, देखो ये बिल्लियों में इनके सिग्नल देने के भी काम में आते हैं ये, है ना, ये देखो कुत्तों में भी होता है, ठीक है। चलो फिर आती है पुंछ कशेरुकी, है ना। तो पुंछ कशेरुकी यानी कि भाई टेल वर्टिब्रे। तो जब हम इसकी बात करते हैं तो जो ये क्या है, ये मनुष्य में पूंछ नहीं पाई जाती, ठीक है, लेकिन, लेकिन या परंतु, लेकिन किंतु परंतु जो चार पुच्छ कशेरुकाएं होती हैं, चार पुच्छ कशेरुकाएं होती हैं, जिन्हें हम सामूहिक रूप से क्या कहते हैं, सामूहिक रूप से क्या कहते हैं इनको हम, हाँ इनको हम कहते हैं कॉक्सिक, ठीक है, C O C Y X, coccyx कहते हैं, ठीक है। चलो ये देखो कुत्ते में भी होती है, पूंछ हिलाते हैं कुत्ते, पूंछ हिला के अपना प्यार दिखाते हैं ना। फिर आती है भाई साहब त्वचा के ऊपर बाल, ठीक है, हेयर्स ऑन स्किन। लड़कियां क्या करती हैं, हेयर्स को हटवा लेती हैं क्योंकि इसका कोई यूज ही नहीं है, है ना, कोई यूज नहीं है इनका, है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, त्वचा पर बाल को हम लिख सकते हैं कि मनुष्य में क्या है ये, किसी किसी मनुष्य में क्या होता है ना, किसी किसी जो आदमी होते हैं, लड़कियां होती हैं, वो क्या है, हम्म, उनके शरीर पे बहुत सारे बाल होते हैं, बहुत सारे बाल होते हैं, एकदम भालू के जैसे बाल होते हैं। और किसी किसी के शरीर पे बहुत कम होते हैं, किसी किसी के शरीर पे बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, ठीक है। तो मनुष्य में क्या होता है, जो विरल रोम क्या है, ये अवशेषी अंग है, अवशेषी अंग है, ठीक है। जबकि अन्य, जबकि जो दूसरे क्या हैं, अन्य स्तनधारी, स्तनधारी, ठीक है, जो दूसरे स्तनधारी हैं उनमें क्या है, ये ताप नियमन का काम करते हैं, जैसे कि आपके भालू हो गए, है ना, उनमें क्या कर रहे हैं, ताप नियमन का काम कर रहे हैं, ठीक है। आई बात समझ में? हाँ। अब आता है संयोजक कड़ियों के प्रमाण, ठीक है, मतलब कि दो जातियों के जो बीच में आ जाता है उसको जोड़ने का काम कौन कर रहा है, वो आ जाए, उसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है, कि वो संयोजक कड़ी है इनके बीच में। तो सबसे पहले भाई हमने क्या बोला, ऐसे जंतु, ऐसे जंतु जो दो वर्गों के, ऐसे जंतु जो दो वर्गों या संघों या संघों के लक्षण दिखाते हों या दर्शाते हों, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं संयोजी कड़ी कहलाते हैं। और ऐसे जंतु जो होते हैं वो संयोजी कड़ियों के प्रमाण होते हैं, करेक्ट। तो हमारे पास सबसे पहला आता है भाई साहब वायरस। सबसे पहले क्या आ गया हमारे पास? वायरस, ठीक है, वायरस आ जाता है सबसे पहले हमारे पास। तो वायरस क्या है? हाँ, ये जो वायरस है ये किसके बीच की है? ये सजीव और निर्जीव, ठीक है, जगत के बीच की संयोजक कड़ी है। खाने वाली कड़ी मत समझ लेना कि मैडम जी आपने तो कहा था कड़ी है तो हमने खाने वाली कड़ी समझ ली है, नहीं, जोड़ने वाली कड़ी की बात हो रही है ये, ठीक है। चलो उसके बाद दूसरा हमारे पास आता है युगलिना। दूसरे नंबर पे आता है युगलिना, ठीक है। जब मैं युगलिना की बात करती हूँ तो युगलिना क्या है? ये जो है, ये जो पादप होते हैं और जंतु होते हैं, ठीक है, पादप और जंतुओं के बीच की खाने वाली कड़ी है, हैं? मैं भी तो ना खाने वाली कड़ी, कड़ी लिख रही थी, बताओ बोलते बोलते कड़ी है, क्योंकि इसमें पादपों के समान क्या है? पर्णहरित है। क्यों? क्योंकि अगर मैं पादप की बात करती हूँ तो भाई पादपों के समान, पादपों के समान क्या है इसमें? पर्णहरित, ठीक है, पादपों के समान क्या है? ये पर्णहरित पाया जाता है, ठीक है। और इसकी जब अनुपस्थिति हो रही है, जब ये क्या है, पर्णहरित क्या है, अनुपस्थित है, ये ये क्या है, अनुपस्थित है, तो कैसा बिहेव करता है ये? जंतुओं की तरह, ठीक है ना। जब प्रेजेंट है ये पर्णहरित तो पादप जैसा, और जब ये एब्सेंट है तो जंतु के जैसा। क्लियर इतनी बात? फिर तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है, ये देखो, पहले देखो ये वायरस है आपका और ये युगलिना है, ठीक। फिर तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है भाई पेरिपेटस।
क्या आया? पेरीपेटस, ठीक है, पेरीपेटस। तो पेरीपेटस की जब हम बात करते हैं तो इसको किसके बीच की कड़ी माना जाता है? इसको माना जाता है भाई एनिलिडा, एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा, ठीक है, इन दोनों के बीच की कड़ी माना जाता है। कैसे माना जाता है कि भाई जब इसमें, इसमें क्या है, एनिलिडा के समान, एनिलिडा के समान क्या है इसमें, हाँ एनिलिडा के समान क्या है, खंडी भवन है, ठीक, एनिलिडा के समान खंडी भवन पाए जाते हैं। जबकि ऑर्थोपोडा की बात करते हैं तो इसके समान क्या है, संधि युक्त, संधि युक्त उपांग है, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हुई ये बताओ, ठीक है। इसके बाद आता है एक और, क्या एक और आता है मैडम इसके बाद? हाँ, इसके बाद आता है हमारे पास नियोपिलिना, ठीक। इसके बाद क्या आ रहा है आपके पास, नियोपिलिना। तो नियोपिलिना को किसके बीच की कड़ी माना जाता है? खाने वाली कड़ी नहीं है भाई, एनेलिडा, एनेलिडा और किसके बीच में, मोलस्क, ठीक, एनेलिडा और मोलस्क के बीच में इसको कड़ी माना जाता है, राइट। चलो अब यहाँ क्या होता है भाई, हम्म, क्या होता है यहाँ पे? हाँ, एनिलिडा की अगर हम बात करते हैं तो एनिलिडा के समान यहाँ पे क्या होता है, खंडी भवन है, खंडी भवन, ठीक। और मोलस्क के समान क्या है यहाँ पर, हाँ क्या है, मेटल कवच, चपटा, मासल, पैर, ठीक है। और दूसरी चीज एनिलिडा के समान यहाँ पर क्या है, ट्रोपोफोर, ट्रोपोफोर लार्वा की अवस्था, लार्वा अवस्था, ठीक है। तो ये क्या हो गए हैं आपके भैया, संयोजक कड़ियों के प्रमाण हो गए हैं कि ये हैं हमारे संयोजक कड़ियों के प्रमाण, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है ये बताओ फटाफट से, ताकि हम क्या है क्लास को आगे बढ़ा सकें। बताइए, हम्म, आगे समझ में भाई थम्स अप करके बता दिया करो। चलो इसके बाद क्या आता है हमारे पास, नियोपिलिडा, ठीक है। क्या आया हमारे पास इसके बाद, एक और आता है नियोपिलिडा, ठीक है। और उसके बाद क्या आता है, आर्किप्टेरिक्स, ठीक है। तो हमारे पास कौन से नंबर पे था ये, चार पांच, हाँ हमने बोल दिया था कि ये किसका है, एनालिडा और मोलस्क के बीच में है ये, ठीक। अब पांचवें नंबर पे हमारे पास क्या आएगा, आर्किप, अब क्या है हमारे पास, आर्किप्टेरिक्स क्या है हमारे पास बताओ, आर्किप क्या बोलोगे, दोनों व्हाइट कलर से हो गए यार। हम्म, आर्किप्टियोटेरिक्स, ठीक। तो इनको किसके बीच की कड़ी माना जाता है? इनको माना जाता है भाई रेप्टिलिया, रेप्टिलिया और, और किसके बीच की बताओ, रेप्टिलिया और, बोलो भाई, रेप्टिलिया और पक्षियों, इन दोनों के बीच की कड़ी माना जाता है। ठीक है, क्यों माना जाता है? अब देखो हमको पता है कि ये क्या है, एक जीवाश्म है, हम जानते हैं ये क्या है, एक जीवाश्म है जो वर्तमान में नहीं पाए जाते, लेकिन फिर भी इसको क्या माना जा रहा है, संयोजी कड़ी माना जा रहा है। सोचने वाली चीज है। तो भाई इसमें क्या है, हाँ जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो यहाँ पर रेप्टिलिया और पक्षियों के बीच की कड़ी माना है। तो इनमें क्या है, दांत युक्त तो जबड़े होते हैं, किसमें, रेप्टिलिया में। ठीक है, रेप्टिलिया में इसमें क्या है, दांत युक्त, दांत युक्त जबड़े। ठीक है, प्रत्येक उंगली, प्रत्येक उंगली में नाखून। ठीक है, और क्या है, पूंछ है, पुच्छ कशेरुका सहित, इसमें कौन आ रहा है, सरीसृप वर्ग के लक्षण। ठीक है, ये तो रेप्टिलिया में आ गए, लेकिन मैं अगर बात पक्षियों की करती हूँ तो पक्षियों के कौन से लक्षण आएँगे, जवाब दो, कौन बताएगा कि पक्षियों के कौन से लक्षण यहाँ आएँगे? तो भाई पंखों का पाया जाना, ठीक है, पेड़ों पर चढ़ने के लिए अंगूठों का इस्तेमाल करना, ठीक, हमने क्या बोला भाई, पंखों का पाया जाना, घर वाले पंखे नहीं मैडम जी, आपने कहा था कि पंखों का पाया जाना और पेड़ों पे चढ़ने के लिए अंगूठे का इस्तेमाल करना। अब आप बोलोगे मैडम जी हम तो अंगूठे का इस्तेमाल जो है फोन चलाने के लिए करना करते हैं, है ना, व्हाट्सएप पे टाइप करने के लिए अंगूठे का, स्क्रॉल करने के लिए, है ना। पर यहाँ पर ये लोग जो थे ये अंगूठे का इस्तेमाल पेड़ पे चढ़ने के लिए करते थे, और हम लोग किस लिए करते हैं, व्हाट्सएप पे स्क्रॉल, इंस्टा की रील स्क्रॉल करने पे, टाइप करने के लिए, है ना, या फिंगर लॉक अनलॉक करने के लिए, है ना, हम लोग इसलिए यूज करते हैं। चलो इतनी बात क्लियर सबको? हम्म, उफ, और बताओ कितने रह गए हैं, जवाब दो, और कितने रह गए हैं? हम्म बोलो कितने रह गए हैं? फिर आता है समूरिया और इकिडना, दो चीजें और आती हैं, समूरिया और इकिडना। कौन से नंबर पे था ये? पांचवें नंबर पे। छोटे छोटे से हैं। छठे नंबर पे आता है आपका समूरिया, ठीक है, और सातवें नंबर पे आता है आपका इकिडना। ये दो आ जाते हैं, छोटे छोटे से हैं। तो समूरिया को किसके बीच का माना जाता है? समूरिया को माना जाता है एम्फीबिया और सरीसृप के बीच में, एम्फीबिया और सरीसृप, ठीक है। और जब मैं किसकी बात कर रही हूँ, इकिडना की बात कर रही हूँ, तो इकिडना को किसके बीच में माना जाता है? रेप्टिलिया, ठीक है, रेप्टिलिया और स्तनधारियों के बीच, ठीक है ना। ओके, क्लियर इतनी बात ना कि भैया रेप्टिलिया के समान क्या होते हैं, अंडे देते हैं, और स्तनधारियों के समान क्या करते हैं, इनमें स्तन ग्रंथियां होती हैं, बस। ओ माय गॉड, अभी और बचा है क्या? बताओ किस किस को मालूम है कि और क्या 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 है और कितना खत्म हो गया है, बोलो भाई। कुछ नहीं बचा है, सारा यहाँ कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसके बाद आता है पूर्वजता के प्रमाण। तो पूर्वजता के लिए हमने ऑलरेडी बात करी है कि जब हमने बोला था कि भाई ऐसे क्या होते हैं, हम्म, जो भ्रूण होते हैं वो क्या होते हैं, जब वो शुरुआती स्टेज में होते हैं तो सबके सेम होते हैं, और जब एक विकसित स्टेज पे आ जाते हैं तो क्या होते हैं वो, तब पता चलता है कि कौन सा किसका है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं भाई, कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी, कभी कभी क्या होता है, मेरे दिल में ख्याल आता है, हाँ कभी-कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, ऐसा कुछ कहना चाहते हो? हाँ, तो भाई कभी-कभी जीवों में ऐसे गुण आ जाते हैं जो वर्तमान में जो जाति है उसमें नहीं है। तो कभी-कभी जो जीव होते हैं ऐसे गुण आ जाते हैं, आ जाते हैं जो वर्तमान की जाति है उसमें नहीं है, वर्तमान की जो जाति है उसमें नहीं है, ठीक है। बल्कि क्या, बल्कि जो कभी हो सकता है कि हमारे पूर्वजों में रही हो, पूर्वजों में लक्षण रहे हों उनके, रहे होंगे, ठीक है। तो ये जैसे मनुष्य में क्या है, हम्म, मनुष्य की बात करती हूँ तो मनुष्य का जो बच्चा होता है उसमें पूंछ हो सकती है, पहले रही होगी, जो बच्चा होता है पेट में तो उसमें पूंछ हो सकती है। फिर और क्या हो सकता है, जैसे कपी होते हैं, है ना, तो कपियों जैसे क्या हो सकते हैं, घने बाल, तो ये क्या है हमारे पूर्वावस्था के प्रमाण हैं, दोनों के दोनों। क्या है ये हमारे पूर्वावस्था के प्रमाण हैं। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई ये बताओ, जल्दी बोलो, कितनों को समझ में आ गई है? हाँ बोलो, नहीं आई समझ में अभी भी? आ गई? हम्म, अरे बोल दो भाई। ये देखो, अब आता है हमारे पास भाई जैव विकास के लगातार चल, जैव विकास क्या है, लगातार चलने वाली, अरे बाप रे, प्रक्रिया है, ठीक है। परंतु जैसे पहले बताया जा चुका है कि सूक्ष्म जीवों में विकास की दर अधिक तेजी होती से होती है, जबकि बड़े जीव में दर क्या होती है, बहुत कम होती है, ठीक। मनुष्य की एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में 30 से 50 वर्षों तक का समय लग जाता है, ठीक। लेकिन इतने ही समय में जो जीवाणु होते हैं अपनी करोड़ों पीढ़ियां बना सकते हैं भाई साहब, करोड़ों पीढ़ियां, सोच के देखो आप, हाँ करोड़ों पीढ़ियां बन जाती हैं इनमें, और हमारे क्या है 30 से 50 साल लगते हैं सिर्फ, समझ रहे हो। फिर इसके बाद एक महान वैज्ञानिक जी आए, ठीक है ना। इसके बाद क्या हुआ कि भैया एक वैज्ञानिक जी आए, दो वैज्ञानिक, दो मानते मानते क्या है, दो ही आए थे, ठीक है। लेकिन डार्विन जी आए थे और लेमार्क जी आए थे। लेकिन पहले हम बात करेंगे लेमार्कवाद की यहाँ पर, ठीक है। तो जो लेमार्क जी आए थे इन्होंने क्या बोला था, हाँ इन्होंने लेमार्कवाद किसने दिया था, सबसे पहली चीज नंबर वन पे लेमार्क ने दिया था, ठीक है। सबसे पहली चीज लेमार्कवाद किसने दिया था, लेमार्क जी ने दिया था, सिंपल सी बात है। तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अध्ययन किया था। इन्होंने क्या किया था, अध्ययन किया था, पढ़ाई करी थी, ठीक है। किसके ऊपर करी थी भाई साहब, उन्होंने जिराफ के ऊपर करी थी। खूब सारी पढ़ाई कर डाली, सब कुछ पढ़ डाला जिराफ के ऊपर, ठीक है। क्या पढ़ाई करी, तो उन्होंने बोला कि जो जिराफ था, उन्होंने क्या बोला कि भाई जो जीव है ये अपने अंगों के परिवर्तन या लक्षणों का ग्रहण करते हैं, ठीक है। तो यहां पर सब लोगों को समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों कह रहे हैं ये, कि भाई जो जीव है वो अपने अंगों को, अंगों में जो परिवर्तन हो रहा है या लक्षण बदल रहे हैं उसका क्या करते हैं, उसका ग्रहण करते हैं। तो उन्होंने बोला कि भाई हो सकता है कि जो जिराफ था, जो पहले जिराफ था वो छोटी गर्दन वाला रहा हो, है ना। उन्होंने कहा जो पहले जिराफ थे वो छोटी गर्दन वाले रहे हो, लेकिन भाई भोजन, घास और अपनी पूर्ति करने के लिए, लेकिन भोजन हो गया है ना, घास हो गया, तो इनकी भूमि पर, भूमि पर आसानी से किया जा सकता था, इनको आसानी से मिल रहा था। फिर हो सकता है सडनली वहां पे कुछ चेंज आ गया, हो सकता है कि इनके अलावा वहां पर कोई और जीव आ गए हों, ठीक। तो उन्होंने सोचा कि हो सकता है कि इनके अलावा वहां पर और भी दूसरे जीव आ गए हों, ठीक है, जिन्होंने क्या किया हो, भोजन खत्म कर दिया हो, है ना, खत्म कर दिया हो भोजन इनके लिए, हो सकता है। तो यहां पर क्या है कि चलो इसको एक अच्छे से डायग्राम से समझते हैं, ठीक है, कि ये बोला कि ये पेड़ है, ठीक, ये पेड़ है, ठीक है ना, और ये नीचे की घास है, ये नीचे की घास है, ठीक। अब हमने क्या बोला कि ये क्या है, जिराफ है, ये क्या है आपका, जिराफ है। तो हो सकता है ये जो जिराफ था, जब इसकी गर्दन छोटी रही हो, इसकी जो गर्दन है जब ये छोटी रही हो, ठीक, तो ये आराम से इन घासों को खा सकता था, इन घासों को खा सकता था, ठीक है। लेकिन जब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर ये घास खत्म हो गई, इतनी इतनी नन्ही नन्ही सी रह गई, छोटी छोटी सी, तो भाई इसको खाना तो खाना था, तो इसके जो ब-, ऊपर की जो पत्तियां थी, यहाँ पत्तियों तक पहुंचने के लिए हो सकता है इसने अपनी गर्दन को उठाना शुरू कर दिया हो, ठीक है, कि उन्होंने जो है, जो यहाँ बदलाव हो रहा था जिराफ ने उसको अपनाना शुरू कर दिया और उठाना शुरू कर दिया हो। तो इसीलिए हो सकता है कि इसकी लंबी जो है गर्दन हो गई हो यहाँ तक पहुंचने के लिए, ठीक है, क्योंकि नीचे उसको खाना यहाँ नहीं मिल पा रहा था, तो उसने सोचा अपनी गर्दन मैं लंबी करता हूँ और क्या पता मेरी गर्दन ऊंची हो जाए तो मुझे ऊपर की पत्तियां खाने को मिल जाए, भूख से मरने से अच्छा है मैं कुछ मेहनत कर लूँ, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने ये सोचा। तो लैमार्कवाद हमारा ये बताता है हमको। बताओ क्या आपको लगता है कि लैमार्क जी यहाँ पर सही थे? हैं, बोलो क्या लगता है, बोलो कि लैमार्क जी ने यहाँ पे सही बोला कि अगर मैं पूरे दिन मेरा हाथ ऑलमोस्ट ऐसे ही रहता है, लिखती रहती हूँ पूरे दिन, ठीक है, तो क्या मैं इस चीज को अपना लूंगी, मेरा ये वाला हाथ लंबा हो जाएगा और ये वाला छोटा हो जाएगा? भाई लैमार्क जी के हिसाब से तो यही चल रहा था ना। हाँ चलो, डार्विन से पहले फ्रांसीसी वैज्ञानिक लेमार्क ने अर्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत विकास के लिए दिया और कहा कि जीव अपनी आवश्यकता के अनुसार अंगों को उत्पन्न करते हैं। ठीक है, नई आवश्यकता के अनुरूप नए अंगों की उत्पत्ति, उपार्जित लक्षणों की वंशागति तथा निरंतर वृद्धि की प्रवृत्ति के लिए लेमार्क ने जिराफ का उदाहरण प्रस्तुत किया। इसके अनुसार जिराफ का आकार पहले कुत्ते के समान था, पैरों में उंगलियां पाई जाती थी, ग्रीवा व अग्रपाद छोटे थे। इस समय वातावरण में नमी अधिक थी, इसीलिए घास और छोटी झाड़ियां पर्याप्त मात्रा में उनको मिल जाती थी। और जब ये जो कंडीशन चेंज हो गई, इन्वायरमेंट चेंज हो गया, तो भाई साहब जब नीचे की घास खत्म हो गई तो उनकी गर्दन लंबी शुरू हो गई, क्योंकि ऐसे ऐसे करना उन्होंने शुरू कर दिया। ठीक है, मानते हो इस चीज को कि ऐसा हो सकता है? हम्म। फिर इसके बाद हमारे चार्ल्स डार्विन साहब आए। ठीक है, कौन आए? हमारे डार्विन साहब आए। तो डार्विन साहब जो थे वो क्या थे? वो एक प्रकृतिवादी थे। जो हमारे डार्विन साहब थे ये कौन थे? ये क्या थे हमारे? प्रकृतिवादी। ये कौन थे? प्रकृतिवादी थे। ठीक है, ये क्या करते थे? प्रकृति वर्णवाद दिया था इन्होंने। इन्होंने क्या दिया था? प्रकृति वर्णवाद दिया था। करेक्ट, बिल्कुल। हम्म, अब यहां पे 1838 में, 1838 की बात है, बात उन दिनों की है, ऐसे है 1838 की बात है। इन्होंने यहां पर एक वैज्ञानिक जी आए थे, थॉमस माल्थस, वैज्ञानिक जी आए थे थॉमस माल्थस। ठीक है, तो इन्होंने एक बुक दी थी। इन्होंने क्या दी थी? एक बुक दी थी, और इस बुक का नाम क्या था? An essay on the principle of principle of population. ये बुक दी थी इन्होंने। ठीक है, इसके अंदर तीन सिद्धांत मौजूद थे। ये जो बुक थी इसके अंदर तीन सिद्धांत थे। ठीक है, इस बुक में ये जो थॉमस जी थे इन्होंने तीन सिद्धांत लिखे थे, पर हमारे डार्विन जी मानने वाले थोड़ी थे। उन्होंने पढ़ा और यहाँ पर जो तीन सिद्धांत थे इसमें इन तीन सिद्धांतों में उन्होंने एक प्लस कर दिया, एक सिद्धांत प्लस कर दिया। ठीक, और ये जो सिद्धांत यहाँ प्लस हुआ था ये क्या कहलाया? यही डार्विन का क्या कहलाया? जो एक पॉइंट था, हम्म, ये कहलाया नेचुरल सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन। ठीक है, तो इसको क्या बोला? ये था, क्या दिया इन्होंने? हम्म, इसको हमने क्या नाम दे सकते हैं? मतलब इन्होंने बोला इसको प्रकृति वरण। ठीक है, प्रकृति वरण बोला, या फिर इसको योग्यता योग्यता की उत्तरजीविता, उत्तरजीविता, ठीक है, क्लियर। यहाँ जो ये एक पॉइंट इन्होंने इसमें ऐड कर दिया था, चौथा पॉइंट, मतलब तीन तो पहले से ही थे, तो चौथा पॉइंट किसने दिया था? हमारे डार्विन जी ने दिया। तो ये चौथे पॉइंट की वजह से यही क्या कहलाया, डार्विन का सिद्धांत कहलाया था, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई? छोटू सी बात थी, बिल्कुल भी नहीं कहोगे कि मैडम जी समझ में नहीं आई है, इतना इजी सा है। हाँ क्यों? चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो हमने कहा कि ये कौन थे? ये ब्रिटिश प्रकृतिवादी थे, है ना। ये कौन थे? ब्रिटिश प्रकृतिवादी थे। पहले क्या किया इन्होंने? पहले विशिष्ट क्या किया इन्होंने? पहले विशिष्ट आ, क्या बोलेंगे उसको हम, आ, सृष्टिवाद। हाँ, पहले विशिष्ट सृष्टिवाद पे ये विश्वास करते थे, पर विश्वास करते थे, ठीक है। तो ये ऐसे थे। फिर बाद में क्या किया, बाद में 1831 से 1831 से लेके 1837 तक इन्होंने क्या किया, डॉक्टर डॉक्टर हैंस हैंसलो डॉक्टर हैंसलो के साथ एक जहाज था जिसका नाम था एच एम एस बीगल, ठीक है, ये एक जहाज का नाम था, ठीक है, नामक जहाज पर क्या किया इन्होंने, दक्षिण अफ्रीका पर, दक्षिण अफ्रीका के जो जलीय भाग थे, है ना, जो जलीय भाग थे, तो जो जलीय भाग थे उनका क्या किया, हाँ, वहां का जो वातावरण था, है ना, और जो जीव थे, पक्षी थे, उनका क्या किया, अध्ययन किया, ठीक है, क्या किया, उनका अध्ययन किया। और इस अध्ययन से जो भी निष्कर्ष निकला, ये जो अध्ययन किया था इससे जो भी निष्कर्ष निकला, ये जो अध्ययन था इससे बहुत सारे निष्कर्ष निकले थे वैसे तो, कर्ष निष्कर्ष है ना, बहुत सारे निष्कर्ष निकले, लेकिन जो भी निष्कर्ष निकला वो क्या था, एक प्रकृति वैज्ञानिक कैसा था कि भैया एक प्रकृति वैज्ञानिक ने क्या किया, समुद्र की यात्रा करी। ऐसा बोला गया कि एक प्रकृति वैज्ञानिक जो है समुद्र की यात्रा करने पहुंच गया है, है ना। तो उन्होंने क्या किया, आ, क्या बोलते हैं, एक पुस्तक लिखी, ठीक है। तो पुस्तक का नाम था a natural a natural voyage around the world, ठीक है, ये नाम दिया। और इसमें जो भी उन्होंने वहां पे देखा था इन जीवों के बारे में, सब कुछ यहाँ पे क्या कर डाला, लिख डाला। ठीक है, तो डार्विन जी के बारे में इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई ये बताओ। देखो मैं साइड हो जाती हूँ बिल्कुल ही इसी चक्कर में कि आप लोगों को पूरा बोर्ड देखने को मिल जाए और ये ना बोलो कि मैडम जी हमको समझ में नहीं आया। हाँ, इसके बाद उन्होंने एक बुक भी दी थी, origin of species by natural selection, ये भी लिख देती हूँ यहाँ पर। इन्होंने एक बुक दी थी, ठीक है, बुक कौन सी थी? Origin of species of natural selection, correct, बिल्कुल, origin of species of natural selection, ठीक है, जिसमें उन्होंने डार्विनवाद को दिखाया था। देखो अब मैं हट जाती हूँ साइड में, एक बार देख लो और मुझे बता दो कि कहाँ दिक्कत हुई, बोलो जल्दी से, ठीक है ना, आगे बढ़ जाते हैं। चलो फिर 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 ये देखो, फिर विकास के डार्विनवाद की दो मुख्य संकल्पनाएं, शाखनी अवरोहण और प्राकृतिक वरण आया था। और इसके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो कुछ इस तरीके से हैं, ये देख लो कि अगर मैं अतिजनन की बात करती हूँ तो अतिजनन को आप क्या कहते हो, ओवर पॉपुलेशन, ये दिया उन्होंने, ओवर पॉपुलेशन, ये उनके क्या थे, इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, ठीक है। तो अस्तित्व के लिए संघर्ष, जिसको उन्होंने बोला स्ट्रगल, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, ठीक है। फिर आया प्राकृतिक विभिन्नताएं, यानी कि भाई नेचुरल वेरिएशन, नेचुरल वेरिएशन, ठीक है। फिर आया प्रकृति वरण, यानी कि नेचुरल सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन, ठीक। और उसके बाद आया नए जीव की उत्पत्ति, यानी कि जिसको हमने क्या बोला, origin of new species, correct. तो ये वो सारे मेन पॉइंट हैं जो डार्विनवाद में बताए गए हैं। बोलो, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, इसीलिए मैं साइड हो जाती हूँ बार बार कि आप लोगों को पूरा बोर्ड देखने को मिल जाए। बताइए, हो गई ना क्लियर, है ना? आगे बढ़ जाया जाए। फिर हमारे पास एक आता है हार्डी वेनबर्ग का सिद्धांत। हमारे पास क्या आता है, हार्डी वेनबर्ग का सिद्धांत। कहाँ गए हमारे हार्डी वेनबर्ग, ये रहे। तो इन्होंने क्या किया, हाँ, इन्होंने बोला कि जितने भी जीवों के विकास हुए हैं, ठीक है, उसका कारण क्या है, विभिन्नता है। इन्होंने बोला कि जितने भी जितने भी जीवों के विकास हुए हैं, ठीक है, वो किसकी वजह से हुए हैं? विभिन्नता की वजह से, विभिन्नता, ठीक है, या फिर, या फिर उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन, ठीक है। ये दो पॉइंट उन्होंने रखे वहां पर कि हो सकता है कि इन दोनों की वजह से जो है जीवों में क्या हुआ हो, विकास हुआ हो, कि जब तक कोई बदलाव नहीं आएगा तो विकास कैसे हो जाएगा। करेक्ट है बिल्कुल, हाँ। चलो, तो हार्डी वेनबर्ग का जो सिद्धांत था एक बार देख लेते हैं कि वो क्या कहा उन्होंने, ठीक है। तो ये सिद्धांत क्या कहता है, बात आती है कि ये सिद्धांत क्या कहता है, क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है, कि ये सिद्धांत क्या कहता है। तो भाई एक ही संख्या में जो क्या होती है, हम्म बताओ, कौन बताएगा, बोलो कि एक ही संख्या में जो अलील आवृत्तियां और उनके लोकस होते हैं वो क्या होते हैं? हाँ, एक ही संख्या में जो अलील हैं और उनके क्या है, लोकस हैं, क्या है वो? हाँ क्या है बताओ, बोलो। सुस्थित, सुस्थित हैं, ठीक है। और क्या होती है, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाते हैं, ठीक है। पहली चीज तो यहां पर ये आती है। दूसरी चीज यहां पर क्या ऐड करी उन्होंने कि जो जीन होते हैं, है ना, जो जीन कोश होते हैं, दूसरी चीज क्या ऐड करी उन्होंने कि जो जीन है, है ना, तो जीन कोश सदा अपरिवर्तनीय रहते हैं, ठीक है। इसे आनुवंशिक संतुलन बना रहता है। इससे क्या होता है, आनुवंशिक संतुलन बना रहता है। फिर क्या है, हाँ फिर क्या है, फिर उन्होंने क्या किया कि अनिल प्रवृत्तियां जो होती हैं, जो अलिल प्रवृत्तियां होती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? उन्होंने बोला कि जो अलिल, जो क्या बोलते हैं उसको, आकृतियां, इसको हम क्या बोलते हैं, आई बोलते हैं, ठीक है, या वन बोलते हैं, ठीक। और तथा जो व्यक्तिगत आवृत्तियों को क्या बोलते हैं? पी और क्यू कहते हैं, पी क्यू कहते हैं, ठीक है। ये चीज कितने बच्चों को समझ में आ गई है? मैं साइड में हट जा रही हूँ, फिर से एक बार पढ़ लो और बताओ ताकि हम आगे बढ़ें। हम्म, तो यहाँ पर जो कुछ भी ये है तो इसके हिसाब से यहाँ पर इन्होंने एक इक्वेशन बनाई। क्या इक्वेशन बनाई इसके हिसाब से इन्होंने? हम्म, क्या इक्वेशन बनी बताओ? P square plus two P Q plus Q square equals to I. I बोलो या वन बोलो, ठीक है। ये इक्वेशन यहाँ पर मिली। तो यहाँ पर कि भाई जीव में क्या है, क्यू स्क्वायर होता है और ए स्क्वायर की टू, टू पी क्यू होती है। यहाँ पे उन्होंने बोला कि आवृत्ति क्यू स्क्वायर होती है, कि ये जो क्यू स्क्वायर है ये क्या है, आवृत्ति है, ठीक। इन्होंने क्या बोला कि पी क्यू क्या है, आवृत्ति होती है, है ना, और जो ए ए है वो ए ए की क्या होती है, टू पी क्यू, यानी कि टू पी क्यू क्या है, इसको हम ए और ए से शो करते हैं, ठीक है। ये आवृत्ति होती है, है ना, ऐसे होता है, ठीक। और एक जीव की संख्या में जो कैपिटल ए कैपिटल ए की आवृत्ति होती है वो पी स्क्वायर होती है, ठीक है। इसकी क्या होती है, कैपिटल ए कैपिटल ए। तो इस तरीके से उन्होंने वहां पे क्या बोला कि भैया ये सिद्धांत यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, इसको आपको भाई समझना पड़ेगा, ठीक। चलो आगे बढ़ जाते हैं, हम्म, आगे बढ़ जाते हैं, बताओ फिर बात करते हैं भाई साहब मानव विकास के बारे में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर। आ जाओ, आ गए हम मानव विकास के ऊपर। तो भैया हम कौन है? हम आज के आधुनिक मानव हैं। हम कौन है? हम आज के आधुनिक मानव हैं। हम क्या हैं? जो हमारे पूर्वज थे उनसे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा अलग हैं, है ना। हम अपने जो पूर्वज हैं, जो पूर्वज हैं उनसे क्या है, बहुत ज्यादा अलग हैं, ठीक है। हमारे पूर्वज कौन है? कपिवंश, ठीक। हमारे पूर्वज कौन है? कपिवंश, ठीक है। और ये जो मानव विकास है ये किससे पता चलता है? जीवाश्म से पता चलता है। जीवाश्म, जीवाश्म से पता चलता है। चलो देखते हैं भाई साहब कि जीवाश्म कहाँ कहाँ कैसे कैसे मिले हैं। जैसे कि हमने क्या बोला, हमने बोला भाई सेंट्रल अफ्रीका है, चाइना है, शिवालिक की पहाड़ियां हैं, जावा है, यहाँ पे जो है अलग अलग जगह मिलते हैं, है ना। तो एक एक करके जान लेते हैं और मानव का उद्भव और विकास के बारे में हम बात करते हैं। इसे देख के आपको थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन यही हमारे जीवन की सच्चाई है भाई कि लगभग एक करोड़ पचास लाख, लगभग एक करोड़ पचास लाख, लगभग कि भाई लगभग एक करोड़ पचास लाख यानी कि पंद्रह मिलियन वर्ष पहले, पंद्रह मिलियन वर्ष पहले, ठीक है, क्या हुआ था? कपि वंश, कपि वंश यानी कि किस, क्या बोला हमने इसको? एप, ठीक है, एप से क्या हुआ था, यहाँ पर मानव के उद्भव और विकास की बात चली थी कि जो कपि वंश है यहीं से हमको उठाया गया है, ठीक है। और आज जो है वो गोरिल्ला, क्या हो गया, गोरिल्ला, ठीक है, चिंपैंजी, गिब्बन, आज ये तीनों क्या है, अस्तित्व में है, ठीक है, जिनसे कहा जाता है कि हमारे मनुष्य जीवन की शुरुआत हुई थी। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है, जल्दी से थम्स अप करके बता दो। इसीलिए देखो मैं हर बार साइड में हो जाती हूँ कि आप लोगों को समझ में आ जाए। हम्म, फिर जब मैं मानव के विकास की बात करती हूँ तो मानव विकास में भैया तीन चीजें आती हैं, बहुत सिंपल सी चीजें हैं मानव विकास में कि तीन चीजें आती हैं। कौन कौन सी तीन चीजें आ जाती हैं ये देख लो। हमने पेन कौन सा लिया है, चलो व्हाइट ले लेते हैं। कि सबसे पहले हमारे पास आ जाता है कपि वंश, ठीक है, सबसे पहले क्या आता है, कपि वंश आ जाता है। फिर आते हैं हमारे पास आदि मानव, ठीक है, और लास्ट में हमारे पास कौन आ रहे हैं, आधुनिक मानव यानी कि हम, ठीक है। तो जब मैं कपि वंश की बात करती हूँ तो कपि वंश में सबसे पहले आपको कौन मिलते हैं, हाँ बताओ जल्दी से, कपि वंश में आप लोगों को कौन मिल जाते हैं? ड्रायोपिथिकस मिलते हैं भाई, और दूसरे रामापिथिकस, दोनों आधुनिक इसमें आते हैं आपके कपि वंश में, ड्रायो, ठीक है, और दूसरे कौन से हैं, रामापिथिकस। ये दोनों के दोनों क्या हैं, ये दोनों के दोनों कपि वंश से आते हैं, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो रामापिथिकस है, ठीक है, ये जो रामापिथिकस है, इससे आधुनिक मानव का क्या हुआ है, विकास हुआ है, ठीक है। ऐसा कहते हैं कि इसी से क्या हुआ है, जो आधुनिक मानव है उसका विकास हुआ है, ठीक है। और अगर मैं कहूं ये जो रामापिथिकस है इसके जीवाश्म कहाँ मिले हैं हमको, शिवालिक की पहाड़ियों पर। इसके जीवाश्म कहाँ मिले हैं, शिवालिक की पहाड़ियों पर, ठीक है ना। और ये जो ड्रायोपिथिकस है तो कहा जाता है कि ये जो ड्रायोपिथिकस है, ठीक है, इससे किसका विकास हुआ है? आदि मानव का। इससे किसका विकास हुआ है? आदि मानव का। तो कपि वंश में जो आया क्लियर हो गया। अब बात करते हैं आदि मानव की। तो आदि मानव में सबसे पहले कौन से आते हैं? ऑस्ट्रेलोपिथिकस आते हैं। यहाँ पर कौन आ गए? ऑस्ट्रेलोपिथिकस, ठीक है। अगर मैं ऑस्ट्रेलोपिथिकस की बात करती हूँ तो इनकी क्या खूबी थी कि इनके पास दो पैर थे। इनके पास क्या थे? दो पैर थे, ठीक है। फिर आए हमारे पास होमो, फिर क्या आए हमारे पास? होमो हैबिलस। तो इनकी क्या खूबी थी? है, इनका जो ब्रेन था वो क्या था? 450 से 600 सीसी। सीसी मतलब क्रेनियल कैपेसिटी, सीसी मतलब क्रेनियल कैपेसिटी, ठीक है। होमो हैबिलस की ये थी। फिर हमारे पास कौन आया तीसरा? तीसरा आया होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस, ठीक है। इनका ब्रेन क्या था? 600 से 850 सीसी, ठीक है। तो यहाँ पर ये आदि मानव में तीन हमको मिल गए थे। फिर हमारे पास कौन आया? आधुनिक मानव। तो आधुनिक मानव में हम आते हैं, ठीक है। कौन आ रहा है आधुनिक मानव में? हम आते हैं, यानी कि भैया कौन है सबसे पहले? नियंडरथल, ये आए, ठीक है। उसके बाद कौन आया? क्रो, क्या है बताओ? क्रो बोलो, क्रो मैग्नॉन, ठीक है। और उसके बाद आए होमो सेपियंस, ठीक है। और हम कौन है? हम होमो सेपियंस में आते हैं। तो ये चार्ट कितने बच्चों को समझ में आ गया है? मैं साइड हो जाती हूँ, फिर से देख लो कितने बच्चों को समझ में आया है, बताओ। हम्म, आ गया समझ में ना? ठीक है। अब सबसे पहले हमारे पास कौन आया? देखो ड्रायोपिथिकस आया है, ठीक। तो जो ड्रायोपिथिकस है इसको क्या कहते हैं? वर्तमान कपि कहते हैं, वर्तमान कपि, ठीक है। क्या बोला? वर्तमान कपि, यानी कि ये कौन थे? हमारे पूर्वज थे। और जब इनके जीवाश्म की बात हुई थी तो जीवाश्म कहाँ मिले इनके? जीवाश्म मिले, क्या मिले? हम्म, एशिया में मिले इनके जीवाश्म, ठीक है। यूरोप में मिले, एशिया, ठीक, यूरोप, ठीक। और कहाँ मिले? आ, और इथोपिया, ठीक है, इथोपिया हो गए और उत्तरी अफ्रीका हो गए। और ऐसा कहा जाता है कि इसी के पास, इसी के बाद क्या हुआ, जो आधुनिक मानव था ना, जो आधुनिक मानव था उसका विकास शुरू हुआ है ना, या प्रारंभ शुरू हुआ, आधुनिक मानव का प्रारंभ यहीं से हुआ। ये क्या थे? ये चिंपैंजी से मिलते जुलते थे, ठीक है, और ये गोरिल्ला की तरह चलते थे, ठीक। ये किससे मिलते जुलते थे? ये चिंपैंजी से मिलने वाले थे, ठीक है, गोरिल्ला की तरह चलते थे, ठीक है। चेहरा कैसा था इनका? चपटा था, ठीक है। और इनके दांत कैसे थे? बड़े बड़े थे दांत इनके, ठीक है। अग्रपाद भी थे इनके पास भाई, ठीक है। और जो पश्चपाद थे वो कैसे थे? जो इनके जो पश्चपाद थे वो कैसे थे? हाँ, जो आ, क्या बोलते हैं, जो इनके जो अग्रपाद हैं वो पश्चपाद की तुलना में लंबे थे, ठीक है। अग्रपाद क्या थे इनके? लंबे थे, ठीक है। ये इनके बारे में था। फिर इसके बाद कौन आते हैं हमारे? रामापिथिकस आ जाते हैं, ठीक है। तो रामापिथिकस की क्या थी खूबी? ये उपमानव थे, ठीक है। ये कौन थे? उपमानव, उपमानव। इनके जीवाश्म कहाँ मिले? हाँ, इनके जीवाश्म कहाँ मिले हमको? भारत की शिवालिक पहाड़ियां, शिवालिक की पहाड़ियां, ठीक है, यहाँ पर हमको इसके जीवाश्म मिले, ठीक है। और ये कब आए थे? ये लगभग भाई तेरह करोड़ वर्ष पहले पृथ्वी पर आए थे। इनके लक्षण क्या थे? हम्म लक्षण क्या थे इनके? लक्षण थे भाई मनुष्य के जैसे दिखते थे, ये मनुष्य के समान समानता थी, ठीक है। दांत और जबड़े आ गए थे इनके पास, दांत और जबड़े आ गए थे, शरीर पे बाल भी थे, चेहरा सीधा था इनका, ठीक है। और क्या बोले, लंबाई इनकी करीब चार फीट थी। तो मेन मेन पॉइंट ये हमारे कवर हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। फिर इसके बाद कौन आते हैं? ऑस्ट्रेलोपिथिसन, ठीक है। इसके बाद कौन से आए हमारे? ऑस्ट्रेलोपिथिसन आए। तो ये क्या है? पूर्वी अफ्रीका में मिले, जावा में मिले। इनके जो जीवाश्म थे कहाँ मिले जीवाश्म इनके? पूर्वी, कहाँ मिले? पूर्वी अफ्रीका में, जावा में। इनकी खूबी क्या थी? ये पत्थर से हथियार बनाते थे, हथियार, ठीक है। दूसरी खूबी क्या थी? ये शाकाहारी थे। लंबाई क्या थी इनकी? चार फीट, और सीधे खड़े रहते थे ये, मस्तिष्क क्षमता इनकी कितनी थी? 400 से 600 सीसी। ठीक है, ये इनकी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। देखने से भी लग रहा होगा कि सीधे हैं, देखो ये बिल्कुल, ये क्या है, इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। ठीक है, इसके बाद बताओ ये समझ में आया? फिर आते हैं होमो हैबिलिस आ जाते हैं हमारे पास। ठीक है, तो होमो हैबिलिस में हम क्या क्वालिटी बताएंगे? जो होमो हैबिलिस है क्या क्वालिटी है? जीवाश्म इनके कहाँ मिले थे? पूर्वी अफ्रीका में मिले थे 1962 में। जब हमने इनके जीवाश्म की बात करी तो इनके जीवाश्म हमको कहाँ मिले? 1962 में मिले, पूर्वी अफ्रीका। ठीक है ना, यहाँ मिले हमको। ठीक, और क्या थे ये? हम्म, और क्या बोल सकते हैं इन्हें, हम टूल मेकर भी बोलते थे, टूल मेकर भी कहते हैं इनको हम, क्योंकि ये हथियार बनाते थे। ठीक है, लक्षण की बात करें तो जो इनका मस्तिष्क है, तो मस्तिष्क कैसा है इनका? 650 से लेके 800 सीसी का था। ठीक है, इन्होंने गुफा में रहना शुरू किया। फिर इनके पास दंत सूत्र आ गए थे, दंत सूत्र, ठीक है, मानव के जैसे। जानवरों का शिकार करने लग गए थे ये। ठीक है, लेकिन मांसाहारी नहीं थे, लेकिन मांसाहारी नहीं थे। बताओ इतनी चीज कितने बच्चों को समझ में आई? हाँ, आई समझ में? हम्म, फिर हमारे पास आते हैं होमो इरेक्टस। ठीक है ना, होमो इरेक्टस आते हैं। तो होमो इरेक्टस के लिए आप क्या बोलोगे? देखो लग रहा है ना कि इंसान से मिलती जुलती शक्ल है इसकी, है थोड़े अजीब से है लेकिन फिर भी इंसान से कहीं ना कहीं मिल रही है शक्ल इसकी। ठीक है, तो इनके जीवाश्म कहाँ मिले हमको बताओ? इनके जीवाश्म कहाँ मिले हमको? जावा, जावा प्रायद्वीप में। ठीक है, जावा प्रायद्वीप में मिले और लगभग 15 लाख वर्ष पूर्व पृथ्वी पर आए थे। ठीक है, फिर क्या है, आ, ये कौन थे? ये गुफावासी थे, गुफा में रहते थे ये। ठीक है, मस्तिष्क की अगर मैं बात करूं तो मस्तिष्क इनका 900 से 1000 सीसी था। ठीक है, और ये सीधे खड़े रहते थे, मांसाहारी थे।
मांसाहारी। ठीक है, देखो फिर से मैं साइड हो रही हूँ, ठीक है, एक बार पढ़ लो, समझ में ना आए तो पूछो। इनके बाद आते हैं निएंडरथल। ठीक है, इसके बाद क्या आया? निएंडरथल। ये पूर्वी व मध्य एशियाई क्षेत्रों में रहते थे। ये जो थे कहाँ रहते थे? पूर्वी और मध्य एशियाई देशों में, पूर्वी व मध्य एशियाई क्षेत्र में पाए गए थे ये, ठीक है ना। अब इनके लक्षण क्या थे? जब मैं इनके लक्षण की बात करती हूँ तो ये झोपड़ियों में रहने लग गए थे, झोपड़ी में रहते थे, ठीक। दूसरे लक्षण की बात करती हूँ तो मस्तिष्क की मैं बात करूँ तो बहुत ज्यादा डेवलप हो गया था इनका मस्तिष्क, लगभग कितना, चौदह, क्या लिख रही हूँ मैं, चौदह सौ सीसी, ठीक है, चौदह सौ सीसी लगभग, ठीक है। इनका जबड़ा आ गया था अच्छे तरीके से, <clears throat> ठीक है। और ये क्या था कि वस्त्र पहनने लग गए थे, यानी कि कपड़े पहनने लग गए थे, ठीक। और ये क्या थे? सर्वाहारी थे। ये क्या थे? सर्वाहारी थे, ठीक है। निएंडरथल के बारे में ये बात है, ठीक। फिर आते हैं क्रोमैग्नॉन। इसके बाद आया क्रोमैग्नॉन। देखो मानव से थोड़ी थोड़ी शक्ल मिलने लग गई है ना। अरे यहाँ पे एक पेज बढ़ाना पड़ेगा। हम्म, क्रोमैग्नॉन आ जाते हैं, चलो आ जाते हैं क्रोमैग्नॉन के पास। क्रोमैग्नॉन, ठीक है। तो ये जो क्रोमैग्नॉन थे, इनकी विशेषता क्या थी भाई? ये झोपड़ियों में रहने लगे थे। कहाँ रहते थे ये? झोपड़ियों में, ठीक है। और क्या विशेषता है इनकी बताओ? हाँ, ये चित्रकारी करने लग गए थे भाई, आर्टिस्ट बन गए थे ये, चित्रकारी करते थे, ठीक। और इसके साथ साथ ये जानवर भी पालते थे भाई, बहुत ज्यादा एडवांस हो गए थे, ठीक है। इनके पास क्या था? इनके पास भाई वाणी केंद्र था, मतलब बोलना इन्होंने शुरू करने लग गए थे, ये विकसित हो गया था वाणी केंद्र, ठीक है। इनका जो माथा था, माथा चौड़ा था, सीधे खड़े रहते थे, सीधे खड़े रहते थे, ठीक है। और इनका जो दिमाग था वो कितना था भाई साहब? साढ़े सोलह सौ सीसी, यानी कितने एडवांस हो गए थे ये क्रोमैग्नॉन, देख रहे हो। यानी कि भाई जब हम होमोसेपियंस आए तो हमसे पहले यही थे, तो एडवांसमेंट यहाँ से शुरू हो गया था हमारा, ठीक है। फिर जब हम बात करते हैं भाई साहब अपने होमोसेपियंस, यानी कि हम अपनी बात कर रहे हैं, तो कहीं हद तक देखो हम लोग मिलते जुलते हैं, ठीक है, कहीं हद तक हम लोग मिलते जुलते हैं। तो जब मैं इनकी बात करती हूँ तो भाई साहब होमोसेपियंस की बात करते हैं, तो होमोसेपियंस के जब हम लक्षण की बातें करते हैं, क्या लक्षण आएंगे बताओ? कुछ तो बताओ यार, सब कुछ मैं ही बताती जा रही हूँ, कुछ तो बताओ। हम्म, तो भाई इनके लक्षण क्या हैं? हम्म, ये कहाँ पे हुए? अफ्रीका में विकसित हुए। सबसे बड़ी चीज लक्षणों की बात करती हूँ, या बोलूं कि भाई ये कब आए थे, तो सेवन फाइव जीरो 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 से इतना वर्ष पूर्व पृथ्वी पर आए थे। फिर क्या आ जाता है लक्षण? गुफा में चित्र बनाते थे ये, गुफा में क्या बनाते थे? चित्र बनाते थे, ठीक है। फिर और क्या लक्षण था इनका कि भाई शरीर पर क्या थे इनके? शरीर पर बाल आ गए थे भाई, ठीक है। शरीर पर बाल क्या थे लेकिन कम थे। इनका माथा कैसा था? माथा छोटा था। जो इनकी आंखें थी यानी कि नेत्र थे वो कैसे थे? आगे की ओर, आगे की ओर, ठीक है। और क्या किया इन्होंने, और क्या करना शुरू करा इन्होंने? हाँ, खेती करना, खेती करना स्टार्ट कर दिया इन्होंने, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या थे भाई? ये हमारे होमोसेपियंस में आए थे, ठीक है। तो यहाँ पर इनमें ये लक्षण आए थे। अब बताओ चैप्टर कितने बच्चों को समझ में आ गया है? बहुत इजी सा, प्यारा सा, छोटा सा चैप्टर था विकास, ये हम मनुष्य के बारे में, जिसको जानना का हमारा पूरा हक था भाई, जानना भी बनता था, ठीक है। चलिए फिर आज की क्लास को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। Thank you so much. उम्मीद करती हूँ कि चैप्टर पढ़ने में मजा आया होगा, समझ में भी आया होगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे अपने अगली क्लास में एक और नए और मज़ेदार चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.